Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter 771 to 780। Pei Yu ने चेरोन और आदित्य की ओर मुड़कर मीठी मुस्कान दी और फिर हल्की आवाज में बोलना जारी रखा, हम स्वाभाविक रूप से सुंदर चीजों से प्यार करते हैं और मैंने लंबे समय से वंडरगेट इमोर्टल मैनर के प्रसिद्ध चेरोन के बारे में सुना है, लेकिन उम्मीद नहीं की थी कि आप इतने लापरवाह चरित्र होंगे। जैसे ही उसने बात की, पे यू ने आदित्य को देखा। आह, हम चाय सराय में पहले मिले थे। हम आदित्य ने सिर हिलाया। उसी समय चेरोन ने उत्तर दिया, बर्फ सुंदर है, लेकिन हमारे सामने वाली युवती भी सुंदर है। क्या मैं मालकिन का नाम पूछ सकता हूँ? पी यू उस युवती ने उत्तर दिया। ओह, आप जियांगलिंग किंग मैनर से हैं? चेरोन ने पूछा। पे उपनाम के साथ पहली बात जो उनके दिमाग में आई वह जियांगलिंग देश के राजा मनोर की थी। आखिरकार ड्रिफ्टस्नो शहर ही जियांगलिंग देश से संबंधित मुख्य शहरों में से एक था और आज के भोज का आयोजन भी खुद जियांगलिंग राजा पेई तियानयुआन द्वारा किया गया था। हम पेई यू ने जवाब दिया। यह बात आदित्य को पहले से पता थी, इसलिए उन्हें यह अजीब नहीं लगा। यह भाई तियानवेन है, हम बहुत पहले ही परिचित नहीं हुए थे। चेरॉन ने आदित्य का परिचय केवल यह देखने के लिए किया कि आदित्य वर्तमान में पेयू को घूर रहा था क्योंकि उसने जिज्ञासा में पूछा था। पहले मिस पे ड्रिफ्ट स्नो सिटी के मास्टर और इमोर्टल जेड नाम की एक महिला के बारे में बात कर रही थीं। वे कौन थे? यह ड्रिफ्ट स्नो सिटी की सबसे प्राचीन किंवदंतियों में से एक है। चलो बात करते हैं जब हम चलते हैं। पेई यू ने देखा कि अभी भी कई विशेषज्ञ सामने आ रहे थे और जब वे चैट कर रहे थे तो स्पेस को ब्लॉक करना बहुत अच्छा नहीं होगा। चेरोन और आदित्य आगे बढ़े और चारों कंधे से कंधा मिलाकर चले। पेई यू ने फिर जारी रखा, इस किंवदंती को पहले से ही ज्यादातर लोगों द्वारा भुला दिया गया है क्योंकि हर कोई केवल नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स के भीतर के रहस्य में रुचि रखता है। मैं केवल इसके बारे में थोड़ा ही जानता था क्योंकि मैंने एक बार संयोग से अपने जागीर में एक प्राचीन स्क्रॉल के माध्यम से ब्राउज किया था। यह अफवाह थी कि बहुत पहले कोई ड्रिफ्टस्नो शहर नहीं था और केवल ड्रिफ्टस्नो इन था। वह स्थान वह स्थान था जहां ड्रिफ्टस्नो मास्टर और अमर जेड प्यार में पड़ गए थे। उन दोनों का एक दूसरे के साथ एक संबंध था और साझा किया था। एक ही रुचि, वे दोनों सर्वोच्च श्रेणी के दैवीय हथियार थे और हथियार बनाने की कला के प्रति पागल जुनून था, लगातार एक उच्च शिखर की तलाश कर रहा था। इसके बाद अमर जेड ने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर को उसका पीछा करने की इजाजत दी क्योंकि उसने हथियार बनाने में प्राप्तियों के मामले में उसे हरा दिया था, जिसके कारण वे अंततः एक युगल बन गए। पेई यू की आवाज कानों के लिए बहुत कोमल और मधुर थी। इस तरह की आवाज प्राचीन कथाओं के बारे में बात करने वाले व्यक्ति के लिए सबसे उपयुक्त लगती थी। उन दोनों के प्यार में होने के बाद वे एक दूसरे पर परस्पर निर्भर हो गए और संकेतों का आदान प्रदान करने के लिए हथियार बनाने में लगातार झगड़ते रहे।
अमर जेड हमेशा ड्रिफ्ट स्नो मास्टर को हराना चाहता था, लेकिन वह कभी सफल नहीं हुआ। एक समय था जब अमर जेड ड्रिफ्ट स्नो मास्टर से पूछा कि क्या वह अपने स्वयं के जीवन का बलिदान करने की कीमत पर सही दिव्य हथियार बनाने के लिए तैयार होंगे। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने अपना सिर हिलाया। उन्होंने अमर जेड से कहा कि यह ठीक है, अगर उन्हें अपने जीवन का बलिदान करना पड़े, लेकिन उद्देश्य उसके लिए ऐसा करना उसके अलावा किसी और के लिए नहीं होगा। लेकिन दुख की बात है कि इस रोमांटिक प्रतिक्रिया ने अमर जेड को खुश नहीं किया क्योंकि उसने अपने दिल में पाया कि हथियार बनाने का काम पहले से ही उसके जीवन की तुलना में एक उच्च स्तर पर रखा गया था। स्वाभाविक रूप से महत्व उसके दिल में हथियार बनाने की क्षमता भी ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की तुलना में एक उच्च स्तर पर थी। अमर जेड ने अपने दिल में बेचैनी महसूस की और एक दिन उसने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर से कहा कि वह एक दिव्य हथियार की एक अभूतपूर्व अवधारणा बनाना चाहती है, जिसे समय की सुबह से पहले किसी ने नहीं देखा था। वह एक पूरे शहर को बनाना चाहती थी जो एक दैवीय हथियार था। हालाँकि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने महसूस किया कि यह बहुत परेशानी भरा होगा। इसके बावजूद अमर जेड ने उन्हें बताया कि इस शहर में केवल वे दोनों ही होंगे और उनका घर होगा। नतीजतन ड्रिफ्ट स्नो मास्टर विशाल अमर लोकों में भटकते रहे, फोर्जिंग के लिए उपयोग किए जाने वाले अकल्पनीय खजाने और सामग्रियों को इकट्ठा करते रहे। उनकी यह यात्रा दसियों हजार वर्षों तक चली। द ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और इमॉर्टल जेड ने निर्माण प्रक्रिया शुरू की, कुछ ऐसा बनाना चाहते थे जो समय की सुबह से ही अभूतपूर्व था। उनमें से दो ने शोधन और फोर्जिंग प्रक्रिया में दसियों हजार वर्षों में प्राप्त खजाने और दुर्लभ सामग्रियों का उपयोग किया, जो एक हजार साल से अधिक समय तक चला, अंततः सफल हुआ क्योंकि गठित उत्पाद ने एक शहर का आकार ले लिया। बस जब वे आनंदित हो रहे थे, एक सुपर मजबूत विशेषज्ञ उनके दरवाजे पर गया और नवनिर्मित शहर के लिए व्यापार करने की मांग की। उन दोनों ने स्वाभाविक रूप से मना कर दिया, जिसके कारण उनके बीच एक बड़ी लड़ाई हुई। हालाँकि उन्होंने अंततः उस विशेषज्ञ को हरा दिया, वे बाद में चोटों से छलनी हो गए। लेकिन अमर जेड के लिए जो सबसे अस्वीकार्य था वह यह था कि दिव्य हथियार शहर की स्थापना पूरी करने के बाद भी वे थे अभी भी अपने दिल की इच्छा के अनुसार अपनी शक्ति को उजागर करने में असमर्थ हैं, युद्ध की गर्मी में तुरंत प्रतिक्रिया करते हैं। अमर जेड टूटने के कगार पर था, उसका शरीर लड़ाई से लगी चोटों से छलनी हो गया था और उसका मन अपूर्ण रचना से बोझिल हो गया था। उसने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर से एक बार फिर पूछा कि क्या वह वास्तव में एक आदर्श अभूतपूर्व अमर श्रेणी के दिव्य हथियार बनाने के लिए अपने जीवन का बलिदान करने के लिए तैयार होगा। उसका उत्तर अब भी पहले जैसा ही था, वह केवल अपना शेष जीवन उसके साथ बिताना चाहता था। उस पल के बाद से इमॉर्टल जेड ने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के बारे में अब और परवाह नहीं की। वह चाहते थे कि वह इस शहर को छोड़ दें जिसे उन्होंने एक साथ बनाया था। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर केवल आहें भर सकता था और उसकी इच्छाओं को स्वीकार कर सकता था और कुछ समय के लिए छोड़ सकता था। वह अपना मन बदलने के बाद ही लौटा, लेकिन किसी को नहीं पता था कि उसकी यह वापसी आखिरी वापसी को चिन्हित करेगी। यह इतना क्रूर अलविदा था। जब ड्रिफ्ट स्नो मास्टर वापस गया तो उसने केवल एक बर्फ की ठंडी लाश जमीन पर पड़ी देखी और साथ ही अमर जेड द्वारा उसके लिए छोड़ा गया एक पत्र भी देखा। यदि आप वास्तव में मुझसे प्यार करते हैं तो आप इसे पूरा करने, एक आदर्श शहर बनाने और मुझे हमेशा के लिए यहाँ शामिल करने के लिए खुद को बलिदान करने के लिए तैयार क्यों नहीं हैं?
अमर जेड जैसा उसने पत्र में लिखा था। उसने हथियार बनाने की दक्षता हासिल करने के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया था, लेकिन वह अभी भी अंत में विफल रही। मरने से पहले ऐसा लग रहा था कि वह अभी भी इस बारे में नाखुशी से भरी हुई थी। ड्रिफ्ट स्नो सिटी, क्योंकि उसने एक ऐसा स्तर हासिल किया जहां वह अपने जीवन की तुलना में उच्च स्तर पर हथियार देखती थी। फिर भी ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ऐसा करने में विफल रहा। उसके अंतिम पत्र को देखने के बाद ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के बाल एक ही रात के अंतराल में सफेद हो गए। वह अपनी रचना के शहर में उसकी लाश के पास तीन साल तक बिना रुके बैठे रहे। तीन साल बाद वह खड़ा हुआ और अमर जेड को दफन कर दिया, जबकि अंतः निर्माण प्रक्रिया को पूरा करने के लिए अपने जीवन का बलिदान कर दिया, अपूर्णताओं को पूरा किया। यह उनके स्नेह की गहराई थी। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने अपने स्वयं के मांस और रक्त का उपयोग किया और उन्हें ड्रिफ्ट स्नो सिटी में डाल दिया। अपनी आत्मा के लिए उन्होंने इसे नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स में डाल दिया। अब आप जो शहर देखते हैं, वह उनके मांस द्वारा बनाया गया था। जब भी वह अमर जेड को याद करते थे, नौ घंटियां एक संकेत के रूप में झंकारेंगी। वह चाहते थे कि ड्रिफ्ट स्नो शहर हमेशा के लिए हर पल बर्फ से बहता रहे। प्रत्येक हिमपात उनके प्यार के लिए उनके आंसू होंगे। द ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने एक शहर के रूप में एक अभूतपूर्व अमर श्रेणी के दिव्य हथियार को बनाने के लिए अपने जीवन सार का उपयोग करते हुए अमर जेड की अंतिम इच्छा को पूरा किया। हालांकि ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि उन्होंने हथियार बनाने के कौशल को अपने से कुछ अधिक देखा था। जीवन, बल्कि यह केवल उस वादे को पूरा करने के लिए था जो उसने इतने साल पहले अमर जेड से किया था। केवल उसकी वजह से वह इस शहर बटा दैवीय हथियार को बनाने के लिए अपने सार का उपयोग करते हुए अपने जीवन को त्यागने के लिए तैयार होगा। उसका उद्देश्य सामूहिक विनाश का हथियार बनाना नहीं था, बल्कि क्योंकि यह उनके जीवन सार और आत्मा के साथ पूरा हो गया था, वह हमेशा के लिए अमर जेड की लाश के साथ ड्रिफ्ट स्नो शहर के भीतर रह सकते थे। इस कहानी को पूरा करते हुए पेई यू की आवाज बहती बर्फ की तरह बहती है। यह सुनकर चेरोन और आदित्य दोनों अचंभित रह गए। क्या मार्मिक पौराणिक प्रेम कहानी है। अपने मांस और रक्त का उपयोग करते हुए अपने प्रेमी की लाश की रक्षा के लिए उन्हें शहर के भीतर एकीकृत किया। अपनी आत्मा का उपयोग करते हुए उसे नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स में डाल दिया ताकि जब भी वह इमॉर्टल जेड को याद करे, घंटी की झंकार हवा भर दे। आसमान से गिरने वाला हर एक हिमकण कोई और नहीं बल्कि उसके आंसू थे। क्या यह किंवदंती वास्तविक है? चेरोन ने गहरी आह भरी। उनके चलने की गति बहुत धीमी थी, क्योंकि वे अभी भी प्रेम की इस मर्मस्पर्शी कहानी में गहराई से डूबे हुए थे। मुझे भी कुछ पता नहीं है। अभी इस शहर के नागरिक केवल नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स के भीतर के रहस्य की परवाह करते हैं। वे अब भी ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड के बीच की कहानी को कैसे याद रखेंगे? पेई यूज बरदस्ती हंसी, लेकिन उसकी आंखों में चोट के निशान देखे जा सकते थे। कई प्राचीन स्क्रॉल ब्राउज करने के बाद ही वह इस कहानी को जानती थी। इसलिए सुंदर कहानी सीखने के बाद उसे ड्रिफ्ट स्नो सिटी से प्यार हो गया और वह व्यक्तिगत रूप से खुद के लिए उस जगह को देखने के लिए आई जहां ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड प्यार में पड़ गए, साथ ही साथ उनकी रचना का संयुक्त उत्पाद भी। मुझे लगता है यह वास्तविक होना चाहिए, आदित्य बड़बड़ाया, चिंतन में डूब गया। जब उन्होंने नौ अमरता की घंटी को गूंजने का कारण बना दिया तो उन्हें याद आया कि एक शहर में एक व्यक्ति के धुंधले दृश्य को देखा जा रहा है।
ऐसा लगा जैसे उसने दृश्य में आकृति को अपने हाथों को फैलाते हुए देखा, जिससे बर्फ के टुकड़े उस पर गिर गए और उसने खुद को वातावरण के अकेलेपन में भिगो लिया। यदि किंवदंती पेई यू ने उन्हें बताया कि यह वास्तविक था तो अकेला फैला हुआ हाथ ड्रिफ्ट स्नो मास्टर का हाथ होना चाहिए। क्या आप भी इस पर विश्वास करते हैं? मुझे भी लगता है कि कहानी वास्तविक है। पेई यू ने आदित्य की तरफ देखते हुए मीठी मुस्कान बिखेरी। समय के उतार चढ़ाव ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमेशा के लिए रहता है। अब घंटियां एक बार फिर बज रही हैं। मुझे आश्चर्य है कि क्या ऐसा इसलिए है क्योंकि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने अमर जेड को याद किया। मुझे वास्तव में उम्मीद है कि कोई ऐसा होगा जो ड्रिफ्ट स्नो सिटी के पीछे के रहस्य को उजागर कर सके और मुझे निश्चित रूप से बता सकते हैं कि क्या यह मर्मस्पर्शी किंवदंती वास्तविक है। यहां तक कि अगर कहानी वास्तविक है तो कुछ विचलन होगा। जिस शहर को उन्होंने एक साथ बनाया था वह आज के समान ड्रिफ्ट स्नो सिटी नहीं हो सकता है। हो सकता है आज का शहर पहले की तुलना में बहुत बड़ा था, चेरोन हंसा। वह एक हथियार बनाने वाला भी था और उसे चोटी की तलाश करने का तीव्र जुनून था। अपने दिल की गहराई में वह वास्तव में इमॉर्टल जेड की प्रशंसा करता था क्योंकि वह हथियार बनाने के लिए अपनी जान देने में सक्षम था। स्वाभाविक रूप से उन्होंने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की और भी अधिक प्रशंसा की। उसने हथियार बनाने के कारण अपने जीवन को बर्बाद नहीं किया। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि वह एक महिला इमॉर्टल जेड से प्यार करता था। शायद पेई यू फुसफुसाया। जैसा कि वे बोल रहे थे, वे ड्रिफ्ट स्नो इन के शीर्ष पर पहुंचे, सभी सीढ़ियों से आगे। उनके सामने बर्फ से बनी एक सुंदर मीनार थी और यहाँ के विशाल क्षेत्र में व्यंजनों का एक भोज तैयार किया गया था। कई पहले ही आ चुके थे। अब जब वे इतने ऊंचे सहूलियत के बिंदु पर खड़े थे, अगर कोई और देखे तो वे अभी भी मानव निर्मित बर्फीले पहाड़ों को देख सकते थे, जो इतने सूक्ष्म रूप से निर्मित थे कि वे देवताओं के काम लग रहे थे। यह बहुत सुंदर था। यह वह स्थान है जिसके बारे में कहा जाता था कि यह ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड का निवास स्थान है और उस समय से कभी नहीं बदला है। लेकिन अब यह टॉवर पहले से ही वर्तमान ड्रिफ्ट स्नो शहर के सिटी लॉर्ड का महल बन गया है, पेई यू ने पेश किया। भोज का स्थान ड्रिफ्ट स्नो शहर के स्वामी के निवास पर स्थापित होना स्वाभाविक है क्योंकि यह जियांगलिंग देश द्वारा आयोजित किया गया था। आखिरकार ड्रिफ्ट स्नो शहर का स्वामी जियांगलिंग राजा का अधीनस्थ था। जब शेरोन प्रकट हुआ तो बहुत सी निगाहें उस पर टिकी थीं। आखिरकार जो लोग ड्रिफ्ट स्नो शहर में आए थे, चेरोन को सबसे प्रसिद्ध लोगों में से एक माना जा सकता है। वंडरगेट इमोर्टल मैनर के चुने हुए इन लोगों के बीच उनका रुतबा बिल्कुल ऊपर था। चेरोन का सर्वेक्षण करने के बाद लोगों की निगाहें अनायास ही उसकी ओर मुड़ गईं। आदित्य, पेई यू और पेई यू की महिला नौकर। जब उसने पेई यू को देखा, पेई तियानयुआन की आंखें एक कोमल मुस्कान के साथ झिलमिला उठीं। जब उसने कहा, पेई यू, तुम यहाँ चेरोन के साथ क्यों हो? हम संयोग से यहाँ सड़क पर मिले थे और अब पहले से ही परिचित हैं, जवाब देते हुए पेई यू झुक गई। चेरोन भी मुस्कुराया, महामहिम, मैं और लेडी पेई यू दोस्त हैं। वह निश्चित रूप से आपके कबीले से ही कोई होगी। वह बहुत ही उत्तम और उत्कृष्ट है।
हाँ हाँ नेक भतीजे की प्रशंसा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया जल्दी से बैठिए, क्योंकि आप और पेई यू दोस्त हैं तो बस साथ बैठिए, पेई तियानुआन हंसा। चूँकि पेई यू और चेरोन का रिश्ता काफ़ी अच्छा लग रहा था। पेई तियानुआन किस प्रकार का चरित्र था? वह स्वाभाविक रूप से इसका उपयोग करना चाहता था, और यह सबसे अच्छा होगा यदि उनका रिश्ता और भी करीब आ जाए ताकि वह चेरोन के माध्यम से वंडरगेट इमोर्टल मैनर से संबंध स्थापित कर सके। पेई तियानुआन ने चेरोन और पेई यू को अपनी आँखों से इशारा करते हुए एक स्थान की ओर इशारा किया जो उससे बहुत दूर नहीं था। हालाँकि उस स्थान पर केवल दो सीटें उपलब्ध थीं, फिर भी उनके समूह में कुल चार लोग थे। यहाँ तक कि पेई यू की महिला सेवक चेरोन, पेई यू और आदित्य की अवहेलना करते हुए भी तीन सीटों की आवश्यकता थी। चेरोन ने अपना सिर हिलाने से पहले उसकी ओर देखा, मुझे लगता है कि हमारे लिए अभी भी कुछ और सीटें ढूंढना बेहतर है। हम वहाँ पर पेई यू ने केंद्र में एक स्थान की ओर इशारा किया, जिस पर पेई तियानुआन ने तुरंत अस्वीकार कर दिया, यह कैसे हो सकता है? मैं अभी भी कुलीन भतीजे चेरोन के साथ एक अच्छी बातचीत करना चाहता था। चूँकि सीटों की संख्या सीमित है, पेईजियो अपनी सीट दे दो फिर ऊपर। पेईजियो मूल रूप से दो सीटों के बगल में बैठा था। पेई तियानुआन चाहता था कि चेरोन और पेई यू ले लें। वह बता सकता है कि चेरॉन ने उस सीट को लेने से इनकार कर दिया क्योंकि उसके समूह में उसका एक और दोस्त था, इसलिए पेई तियानुआन ने पेई जियो को अपनी सीट देने के लिए कहा। पेई जियो की भौहें टेढ़ी हो गईं। पेई यू और आदित्य की ओर देखते हुए उनकी आँखों में उदासी छा गई। परंतु राजा ने तो पहले ही आज्ञा दे दी थी, तो वह उसे कैसे टाल सकता था? वह केवल अपना सिर हिला सका और अजीब तरह से खड़ा हो गया। इस समय किसी के विपरीत ने पुकारा, पेजियो, बस यहाँ मेरे साथ बैठो। पेजियो ने उस पर नजर डाली जो उसकी आँखों में मुस्कान के रूप में बोला था। उस स्थिति में मुझे भाई जियांग यान को स्वीकार करना और धन्यवाद देना होगा। हाँ हाँ यह भी ठीक है, महान भतीजा चेरोन, आओ और फिर बैठो, पेई तियानुआन हंसा। चेरोन स्वाभाविक रूप से अस्वीकार करना जारी नहीं रखेगा और इसलिए वे तीनों बैठने की जगह की ओर चल पड़े। उनके ठीक सामने जियांग यान और पेई जियो थे, सात तलवार संप्रदाय से नियॉन भी था। इन लोगों के अलावा क्लाउड प्रांत में अन्य प्रमुख शक्तियों के कई प्रतिभाएँ भी मौजूद थीं। ये सभी एक असाधारण आभा बिखेर रहे थे। आइए मैं आप लोगों से कुछ पुराने साथियों का परिचय कराता हूँ। मैं पेई तियानुआन हूँ और मुझे यकीन है कि वहाँ मौजूद हर कोई जानता है कि मैं कौन हूँ। मेरी बाईं ओर जी कांग है, जो क्लाउड टॉवर साधु संप्रदाय का शिष्य है, जो टॉवर का स्वामी है, जियांगलिंग कंट्री में क्लाउड टावर्स। अंत में मेरी दाहिनी ओर का व्यक्ति ड्रिफ्ट स्नो सिटी, सिकोंग यांगशु का सिटी लॉर्ड है। पेई तियानुआन ने सभी का परिचय दिया और मुस्कुराया। मुझे यकीन है कि युवा पीढ़ी के आप सभी नायक पहले से ही एक दूसरे के बारे में जानते हैं, इसलिए मैं आप में से प्रत्येक का परिचय देने में समय बर्बाद नहीं करूँगा। आदित्य ने सिकोंग यांगसुए पर नजर डाली। प्राचीन युग के ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की तुलना में ड्रिफ्ट स्नो सिटी का वर्तमान शहर स्वामी स्पष्ट रूप से बहुत दूर था। यह ड्रिफ्ट स्नो सिटी प्राचीन काल का एक शहर है।
ड्रिफ्ट स्नो इन के बारे में कई प्राचीन किंवदंतियां भी हैं और सबसे प्रसिद्ध यह है कि यह जगह वह जगह थी जहां ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड प्यार में पड़ गए थे। अगर समय उल्टा हो सकता है और हम ड्रिफ्ट स्नो मास्टर अपना जिथर बजाते हुए देख सकता है, जबकि अमर जेड बर्फ के बीच नृत्य कर रहा है, यह कितना सुंदर होगा। पेई तियानयुआन एक बहुत अच्छे संवादी प्रतीत होते थे। जियांगलिंग देश के राजा के रूप में उन्होंने भी इस अफवाह के बारे में सुना था। मैंने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और इमॉर्टल जेड के बीच प्रेम कहानी के बारे में भी सुना है, लेकिन मुझे इसकी सत्यता पर संदेह है। सबसे पहले, अब हथियारबंद शहर कहाँ है? बहुत शिखर के लिए। यह हथियार बनाने के ताओ के लिए समान है। अकेले रहना हर चीज की राजधानी है। और अमर जेड एक हथियार बनाने के लिए अपनी जान देना चाहती है। चोटी तक पहुंचने की उसकी इच्छा कितनी हल्की थी। इसके अलावा वह कितना मूर्ख था। और यह देखते हुए कि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर कितना शानदार था, वह कैसे एक महिला की खातिर खुद को त्याग सकता था, उसकी लाश की रक्षा के लिए अपने जीवन सार और आत्मा का बलिदान कर सकता था। एक शख्स ने मुंह खोला और कमेंट किया। पेई तियानयुआन ने बोलने वाले की ओर अपनी निगाहें फेर लीं। इस व्यक्ति की गोरी त्वचा थी और काफी सुंदर था। उन्होंने आकस्मिक लालित्य की भावना को उजागर किया और उनकी भौहें तलवार की तरह झुकी हुई थीं। उनकी आंखें बुद्धिमान और राजनीतिक रूप से चतुर लग रही थीं। उनकी आंखों की गहराई से कोई भी बता सकता था कि उनके दिमाग में कई रहस्य छिपे हुए थे। यह व्यक्ति शू लुयाओ के अलावा कोई नहीं था, जो क्लाउड प्रीफेक्चर से Myriad Sage Academy of Classical Learning का शिष्य था। एक पवित्र भूमि की अपेक्षा के अनुसार मेरियड सेज अकादमी क्लाउड प्रांत के बारे में सब कुछ जानती है। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड के बीच प्रेम कहानी की कथा पहले से ही अस्पष्टता में फीकी पड़ गई है, यहां तक कि जियांगलिंग देश में भी बहुत से लोगों ने नहीं सुना है। यह मैं केवल अपने मनोर में रखे प्राचीन अभिलेखों के कारण जानता था, यह सोचने के लिए कि महान भतीजे शू को भी इस कहानी के बारे में पता होगा। मैं प्रभावित हूँ। पेई तियानयुआन मुस्कुराया और शू लुयाओ को सिर हिलाया। उसने शू लुयाओ की राय पर अपने विचार व्यक्त नहीं किए। जितना अधिक मैं जानता हूँ, उतना ही अधिक कारण मुझे संदेह करना होगा कि यह गलत है। यह किंवदंती उन अज्ञानी मूर्खों को धोखा देने के लिए गढ़ी जानी चाहिए। कहानी में ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड बेवकूफ थे। शू लुयाओ का लहजा तेज हो गया। इस प्राचीन किंवदंती के प्रति कोई सम्मान नहीं दिखा रहा था। स्वाभाविक रूप से एक किंवदंती अभी भी एक किंवदंती थी। शू लुयाओ के अहंकारी शब्दों के बावजूद किसी ने कोई संदेह नहीं जताया। यहां तक कि पेई तियानयुआन भी केवल मुस्कुरा रहा था। केवल पेई यू की भौहें तनी हुई थीं। उसने अप्रसन्नता से टिप्पणी की, इस विशाल दुनिया में हर किसी का व्यक्तित्व अलग है। आप एक हृदयहीन व्यक्ति हैं, लेकिन आप दूसरों को परखने के लिए अपने दृष्टिकोण का उपयोग कैसे कर सकते हैं और उनके कार्यों को मूर्खता समझ सकते हैं? मैंने हमेशा सुना है कि असंख्य साधु अकादमी क्लासिकल लर्निंग ने कई विद्वान विशेषज्ञों का निर्माण किया है, जिनके नाम क्लाउड प्रीफेक्चर को हिला देंगे। वे सब कुछ जानते हैं जो स्वर्ग के नीचे जानना है। ऐसी प्रतिष्ठित अकादमी के लोगों में स्वाभाविक रूप से अधिक अनुग्रह होना चाहिए और उनकी छाती में बहुत सी चीजें हो सकती हैं जो कि ज्ञान का प्रतीक है। कहावत है कि सभी नदियों ने अंततः एक समुद्र का निर्माण किया। लेकिन दुख की बात है कि तथ्यों को सुनिश्चित किए बिना आपने तुरंत ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड को मूर्ख लोग करार दिया। क्या आपको नहीं लगता कि आप बहुत गुस्ताख हैं?
पे यू भावनाओं की महिला थीं, उन्होंने हमेशा इस किंवदंती में दृढ़ विश्वास किया था। यदि शुलुयाओ ने केवल इसकी सत्यता पर संदेह किया होता तो वह नाराज नहीं होती, लेकिन शुलुयाओ ने जो किया वह इस पूरी कहानी को पूरी तरह से अपमानित करते हुए इसे बकवास बताकर खारिज कर दिया और यहाँ तक कि पात्रों को बेवकूफ बताकर उनकी आलोचना की। वह अपने दिल में क्रोध की एक लहर महसूस किए बिना नहीं रह सकी, इसलिए अब उसने जो शब्द कहे थे, वे भी असाधारण रूप से तीखे थे। यह सुनते ही शुलुयाओ की टकटकी तेज हो गई, ऐसा लग रहा था जैसे तेज तलवारें अभी उनकी आंखों से भी निकल सकती हैं। आप कहते हैं कि मैं अभिमानी हूं, शुलुयाओ की आंखों ने पेई यू पर भारी दबाव डाला। उनकी आभा अत्यंत दबंग थी। क्या उसने गलत कहा है? दूसरों को आंकने के लिए अपने व्यक्तित्व का उपयोग करना, यह सोचना कि दुनिया में हर किसी की वरीयता आपके जैसी ही होगी। अगर यह गुस्ताखी नहीं है तो क्या है? इस दृश्य को देखकर पेई यू के बगल में खड़े चेरॉन के हाव भाव ठंडे पड़ गए और वह भावहीन होकर बोला। एक क्षण बाद शुलुयाओ की निगाहें चेरोन की ओर मुड़ी और वह विषय बदलते हुए ठंडेपन से हंसा। ऐसा लगता है कि तुम दोनों के बीच संबंध खराब नहीं है। उसके बाद उन्होंने बोलना जारी नहीं रखा, लेकिन उपहास से भरी उन आंखों में स्पष्ट रूप से एक अलग अर्थ समाया हुआ था। इससे पेई यू और भी क्रोधित हो गई, लेकिन इस समय उसने केवल चेरोन को शांति से जवाब देते हुए सुना, आकाश के नीचे की प्रमुख शक्तियां सभी समान हैं। हालांकि मायरिड सेज अकादमी ने पहले कई उत्कृष्ट प्रतिभाएं पैदा की थीं, लेकिन इसकी गारंटी नहीं थी कि वे ऐसा करेंगे, मैल पैदा नहीं करता। चेरोन, आपके शब्द बहुत ही दबंग हैं। भाई शू ने आपको पहले कभी नाराज नहीं किया था, फिर भी आपने उन्हें सबके सामने अपमानित किया। जियांग यान तुरंत रुक गया और जवाब दिया, भाई शू असंख्य ऋषि अकादमी से चुने गए स्वर्ग हैं, फिर भी आपने उनका वर्णन करने के लिए मैल शब्द का इस्तेमाल किया। आप बहुत अहंकारी हैं। जैसे जैसे उनकी आवाज की आवाज फीकी पड़ती गई, कई लोगों के चेहरे पर दिलचस्पी के भाव आ गए। ऐसा लगता है कि जियांग यान अराजकता को भड़काना चाहता था और जानबूझकर संघर्ष को बढ़ाना चाहता था। चेरोन और शुलुआओ एक दूसरे के विरोध में होना चाहते थे। मैं हमेशा असंख्य साधु अकादमी के प्रति प्रशंसा से भरा हुआ हूं। चेरोन, आपने वास्तव में सीमा पार कर ली है। आग में तेल डालते हुए नियॉन चलता रहा। जैसा कि अपेक्षित था, उनके बोलने के बाद शुलियाओं के लिए चाहकर भी इसे अनदेखा करना असंभव था। इस समय सबकी निगाहें उन पर टिकी हुई थीं। चेरोन का अहंकार केवल इस पल के लिए है। ऐसा लगता है कि जब वह एक घंटी बजाने में कामयाब हो गया तो वह पहले से ही अपने शिष्टाचार भूल गया है और लोगों को बाएं और दाएं उत्तेजित करना शुरू कर दिया है। हाँ हाँ हाँ, एक व्यक्ति हंसा। यह एक प्रमुख शक्ति battle heavens immortal manor of the cloud prefecture का शिष्य भी था। इस शक्ति के सभी शिष्यों के पास असाधारण युद्ध कौशल था और पूरे क्लाउड प्रांत में हर जगह उनकी शाखाएं थीं। जियांगलिंग देश में भी उनके पास संबद्धता के साथ यहाँ एक शक्ति थी। वह शक्ति कोई और नहीं बल्कि युद्ध अमर संप्रदाय थी। बैटल हेवंस इमोर्टल मैनर का यह ज्यूरियस भी एक संकटमोचक लगता है, सबने चुपचाप विचार किया। ज्यूरियस का चेरोन को भड़काने का कोई इरादा नहीं था, उसे केवल यह महसूस हुआ कि अब स्थिति मनोरंजक थी, इसलिए उसने जो कहा वह कहने का फैसला किया। शुलुयाओ की अभिव्यक्ति भारी हो गई, उसे नहीं पता था कि इतने लोगों के सामने अपना चेहरा कहाँ रखा जाए।
मैं कम से कम मैं यहाँ जियांगलिंग देश में महिलाओं के साथ नहीं सोता। चूँकि वह किंग मैनर से है, मैं निश्चित रूप से जियांगलिंग किंग को उसके कहने के बावजूद एक आँख बंद कर दूँगा। क्या आप कोशिश कर रहे हैं? कुछ कहने के लिए तुमने उसे बचाने के लिए कितनी जल्दी की? उसकी निगाहें चेरोन के साथ साथ पेई यू की ओर मुड़ गईं, जो प्रकाश की एक दुष्ट चमक से जगमगा रही थी। पेई तियानयुआन चुपचाप देखता रहा, यहाँ तक कि जब पेई यू इसमें मिला हुआ था, उसने हस्तक्षेप नहीं किया। किंग मैनर में पेई यू की प्रतिभा को बहुत साधारण माना जा सकता है और उसकी स्थिति कुछ खास नहीं थी। अब जब वह दो प्रतिभाओं के बीच संघर्ष का कारण बन गई तो यह ज़रूरी नहीं कि यह एक बुरी बात हो। हालाँकि शूलुयाओ के शब्दों ने संकेत दिया था कि वह चेरोन के साथ सो रही है। अगर चेरोन अपने बचाव में खड़ा होता है और उनका रिश्ता करीब बढ़ता है तो यह सब इसके लायक होगा। आपको एक मैल करार देना पहले से ही आपकी स्थिति को ऊँचा कर रहा है, चेरोन ने उपहास किया। मैं भाई तियानवेन और पेई यू के साथ हाल ही में एक दूसरे से मिले हैं। हमारे हित समान हैं, इसलिए हम अच्छे दोस्त बन गए, लेकिन आपके मुँह से निकले शब्दों ने तथ्यों को पूरी तरह से तोड़मरोड़ कर पेश किया। आप वास्तव में कितने असभ्य हैं। त्रिगुट, क्या स्वाद है, यह सुनकर नियॉन ठंडेपन से बोली। क्षण भर में दूसरों की निगाहें उस पर आ गईं और उनकी आँखों में मुस्कान आ गई। कितना दिलचस्प है, यह नियॉन ठंडी और अहंकारी दिखाई देती थी, फिर भी उसके शब्द इतने भयावह और शातिर थे। स्वाभाविक रूप से नियॉन का व्यवहार ऐसा था क्योंकि इससे पहले चेरोन कितना दबंग था। ज़ाहिर है, उसने पिछली घटना से अपना गुस्सा नहीं पिया था। पे यू का शरीर कांपने लगा, उसका चेहरा पीला पड़ गया और उसके प्यारे हाथ मुट्ठी में कसकर दब गए। एक युवती का इस तरह अपमान किया जाना अत्यंत गंभीर मामला था। यह विशेष रूप से आज की सेटिंग को देखते हुए किया गया था। नियॉन के शब्द तीखे तीर की तरह थे, जो उपस्थित लोगों के दिलों में घुस गए। जब आदित्य ने पेई यू के हाव भाव को बदलते और उसके अनजाने में कांपते शरीर को देखा तो उसे क्रोध का भाव महसूस हुआ। ये लोग वास्तव में बहुत ऊपर थे, उन्होंने वास्तव में ऐसी मासूम युवती को एक उदाहरण के रूप में इस्तेमाल किया, घृणित शब्दों को उछाला, एक झूठी तस्वीर पेश की। सिर उठाकर उसने नियॉन की ओर देखा। सात तलवार संप्रदाय की यह महिला कोई और नहीं बल्कि वह व्यक्ति थी जो उसे पहले की प्राचीन घंटी से दूर भगाना चाहती थी। ज़ाहिर है, वह एक स्वच्छंद और स्वार्थी महिला थी, जिसकी नज़रों में खुद के अलावा कुछ नहीं है। यह सोचना कि इस तरह के शब्द कहने वाली महिला वास्तव में एक महिला होगी। कितना अकल्पनीय है। या यह हो सकता है कि आपने पहले ऐसा कुछ किया है, इसलिए आप आज इस शब्द को ला रहे हैं, आदित्य भावहीनता से बोला, उसकी आँखें नियॉन पर टिकी थीं। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, नियॉन की अभिव्यक्ति तुरंत हिमनदी हो गई। उसकी तलवार जैसी निगाहें आदित्य पर पड़ी और उसने ठंडेपन से जवाब दिया, ढीठ, तुम अपने बारे में क्या सोचते हो? बकवास करना बंद करो या फिर क्या तुम मानते हो कि मैं तुम्हें अभी और यहीं मार डालूँगा? मौजूद कई लोगों की नज़र आदित्य पर पड़ी। जियांग यान ने भी रुखेपन से टिप्पणी की, यह कौन है?
क्या आपके पास हमारे सामने बोलने की योग्यता भी है? कितना दिलचस्प है, शायद यह इसलिए है क्योंकि वह चेरोन के साथ बैठा है और वह भूल गया है कि वह कौन है। शू लुयाओ ने बाएँ और दाएँ देखा और पूछा, क्या तुम लोग इस आदमी को जानते हो? सभी लोगों ने अपना सिर हिला दिया क्योंकि उनकी निगाहों में उपहास की झलक दिखाई दे रही थी। चेरोन रुतबे और ओहदे वाला कोई था, लेकिन यह आदमी अलग था। उसने वास्तव में यहाँ सबके सामने नियॉन को अपमानित करने का साहस किया। हो सकता है कि वे चेरोन के खिलाफ घबराहट महसूस कर रहे हों, लेकिन जब आदित्य जैसे किसी व्यक्ति का सामना हुआ, जिसकी कोई हैसियत या पृष्ठभूमि नहीं थी, तो वे कैसे कठोर हमला नहीं कर सकते थे। चेरोन ने उसे तियानवेन कहा, लेकिन मैंने यह नाम पहले कभी नहीं सुना। उसकी साधना का आधार मेरे द्वारा पहले से ही दिव्य घटना के तीसरे स्तर पर देखा जा चुका है। यह बहुत जर्जर नहीं है, कम से कम हमारे बीच उसे पूर्ण तल पर अस्तित्व नहीं माना जा सकता है। यह व्यक्ति पहले प्राचीन घंटी के क्षेत्र में बैठ गया था और रहस्यमय होने का नाटक नहीं कर रहा था और समय और स्थान बर्बाद कर रहा था। यहाँ तक कि मैं भी अभिनय में उसकी दृढ़ता के लिए प्रभावित महसूस करता हूँ। हाँ हाँ, मैं कुछ उत्सुक हूँ। तुम्हारा यह भाई तियानवेन चेरोन, वह कहाँ से है? ज्यूरियस ने चेरोन पर नजर डाली जैसा उसने पूछा था। मैं समझूंगा कि क्या आप किसी महिला को अपने पास बैठने की अनुमति देते हैं, लेकिन वह पुरुष है। अगर उसकी कोई पृष्ठभूमि या स्थिति नहीं है, तो उसके पास यहाँ बैठने के लिए क्या योग्यता है? यहाँ तक कि उसके पास जियांगलिंग राजा को बुलाने का साहस भी था। पेइजियो को अपनी सीट छोड़ने का आदेश दें। मुझे आपको क्यों बताना चाहिए? चेरॉन की निगाहें ठंडी हो गईं। ढीठ लोगों का एक समूह। भविष्य में आप सभी को उसे जानने का मौका मिल सकता है। आदित्य कौन थे? वह स्वयं प्रत्याशा से भर गया था। यदि आदित्य पूरी तरह से सभी नौ घंटियों के साथ एक जन्मजात संबंध बना सकता है, तो इन लोगों को तुरंत पता चल जाएगा कि वह कौन है। वे इस तरह का कार्य करने की हिम्मत नहीं करेंगे, उसे अपमान के लक्ष्य के रूप में इस्तेमाल करेंगे, उस पर अपशब्दों का ढेर लगाएंगे। भविष्य में मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है, ज्यूरियस भावहीन होकर बोला। नियॉन की बर्फीली निगाहें आदित्य की ओर चुभ गईं। भविष्य में उसने मुझे अपमानित करने के लिए शब्द बोलने की हिम्मत की। अगर वह माफी मांगने के लिए घुटने नहीं टेकता तो मुझे डर है कि वह भविष्य तक नहीं जी पाएगा। पे यू का चेहरा भद्दा हो गया क्योंकि उसने ठंडेपन से जवाब दिया, क्या तुम वह नहीं हो जिसने हमें अपमानित करने के लिए सबसे पहले शब्दों का इस्तेमाल किया था? हमें इसे कर्ज में कैसे गिनना चाहिए? आज जियांगलिंग किंग का भोज है और आपका व्यवहार पूरी तरह से अनुचित है। ओह, यह ठीक है, मैं आपसे माफी मांग सकता हूं, लेकिन शर्त यह है कि आपको मुझे हराना होगा। नियॉन ठंडी हंसी, आज के लिए, हालांकि यह जियांगलिंग राजा का भोज है, मेरे पास सात तलवार संप्रदाय के एक शिष्य के पास इस अपमान के लिए खड़े होने का कोई रास्ता नहीं है। यह ठीक है अगर वह माफी मांगने के लिए मेरे सामने घुटने नहीं टेकता। मैं सीधे उसे चुनौती दी और मुझे यकीन है कि जियांगलिंग किंग इस अधिकार में हस्तक्षेप नहीं करेगा। आप सभी कृपया अपना गुस्सा शांत करें। ये शब्द सुनते ही जियांगलिंग राजा पेई तियानयुआन मुस्कुराया। यहाँ हर कोई आज मेहमान है, बात को इतनी दूर धकेलने की क्या जरूरत है? उसके बोलने के बाद उसकी निगाह आदित्य की ओर गई। यह युवक किसी बड़ी शक्ति से कुलीन होना चाहिए, ठीक है।
क्यों न हमें अपना परिचय दिया जाए ताकि संघर्ष को बेहतर ढंग से सुलझाया जा सके, क्योंकि हर कोई एक कदम पीछे हट जाता है। मेरी साधना बहुत कमज़ोर है, मैं अपने संप्रदाय के नाम की रिपोर्ट करने की हिम्मत नहीं करता, आदित्य ने उदासीनता से उत्तर दिया। मुस्कराने से पहले पेई तियानयुआन का चेहरा चमक उठा, या हो सकता है कि आप किसी शक्तिशाली कबीले से हों। क्षमा मांगना, आदित्य ने जियांगलिंग किंग को सिर हिलाया, लेकिन कुछ और नहीं कहा। पेई तियानयुआन ने भी सवाल करना जारी नहीं रखा, लेकिन उसने केवल जूरियस को बैटल हेवंस इमोर्टल मैनर से हँसते हुए सुना। ऐसा इसलिए होना चाहिए क्योंकि आपका संप्रदाय बहुत कमज़ोर है या आपके पास एक भी अधिकार नहीं है। एक आदमी के रूप में आपको क्यों होना चाहिए चीज़ों को छिपाने की कोशिश करते हैं? क्या आपके कार्यों से लोग आपको नीची निगाह से नहीं देखेंगे? कोई टिप्पणी नहीं, आदित्य का स्वर ठंडा हो गया। मेघ प्रांत की प्रमुख शक्तियों के ये शिष्य सभी असभ्य और अहंकारी थे। स्वाभाविक रूप से शायद यह केवल इसलिए था क्योंकि वे उसका सामना कर रहे थे। या हो सकता है वे अपनी हैसियत का दिखावा कर रहे थे और खुद को असाधारण बता रहे थे। राजा, आपने इसे स्वयं देखा है, नियॉन फिर बोला। पेई तियानयुआन ने हँसते हुए कहा, चूँकि छोटा भाई संघर्ष को भंग करने के लिए तैयार नहीं है, मुझे यकीन है कि आप किसी भी प्रतिशोध को संभालने में सक्षम होंगे। उस स्थिति में मैं अब और हस्तक्षेप नहीं करूँगा। आप सभी के बीच की कड़वाहट को आप संभाल लेंगे, मेरे पास इसमें दखल देने की कोई योग्यता नहीं है। यह सुनते ही नियॉन का ठंडा चेहरा मुस्कुराहट के साथ चमक उठा। आदित्य की ओर देखते ही उसकी दृष्टि तलवार की तरह पैनी हो गई। यदि आप मुझसे अभी भीख मांगते हैं तो मैं अभी भी आपको जीने का मौका देने पर विचार कर सकता हूँ। आदित्य ने नियॉन की ओर तिरस्कारपूर्ण दृष्टि से देखा और उसकी परवाह नहीं कर सका। चेरोन ठंडेपन से हंसा, तुम मुझे चुनौती क्यों नहीं देते, बल्कि इसके बजाय मेरे भाई तियानवेन को चुनते हो। चेरोन को घूरते हुए नियॉन की आँखें ठंडी रोशनी से चमक उठीं। बगल में किसी ने टिप्पणी की, नियॉन, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अभी भी सात तलवार संप्रदाय के एक शिष्य हैं और एक असाधारण साधना आधार है। यदि आप किसी को चुनौती देना चाहते हैं तो चेरॉन स्पष्ट पसंद प्रतीत होता है। तीसरे को चुनौती देने से आपका क्या मतलब है, स्तर का लगना? क्या आपको अपने सात तलवार संप्रदाय के चेहरे और प्रतिष्ठा को फेंकने का डर नहीं है? क्या हास्यास्पद है कि वह अभी भी अपने बारे में बहुत सोचती है? चेरोन हंसा। उनके चेहरे की रेखाएँ सभी उपहास से भरी थीं। जिसके बाद वह बोलने वाले व्यक्ति की ओर मुड़ा और उसने अपनी आवाज़ आदित्य तक पहुंचाई, भूत कृपाण मुयान। मेरे अच्छे दोस्तों में से एक। म्यूयान, यह भाई तियानवेन है, चेरोन ने पेश किया। मुयान एक साधारण सफ़ेद वस्त्र पहने हुए थी और एक अदृश्य जगह पर बैठी थी। उसका पूरा अस्तित्व पृष्ठभूमि में फीका पड़ने लगा था और शुरुआत में किसी को उसके अस्तित्व पर ध्यान भी नहीं गया था। ज़ाहिर है, बहुत से लोग उसके बारे में नहीं जानते थे। हालाँकि जब चेरोन की आवाज़ फीकी पड़ गई तो बहुत से लोग हांफने लगे क्योंकि उन्होंने अपना ध्यान पहले बोलने वाले व्यक्ति की ओर लगाया। उन्होंने केवल घोस्ट सेबर म्यू यान को देखा था। वर्तमान में उसके चेहरे पर एक हल्की मुस्कान थी और उसकी आँखों में एक चंचल इरादा चमक रहा था। उसका मुँह एक चाप में मुड़ा हुआ था, जिससे अहंकार का आभास हो रहा था। घोस्ट सेबर म्यू यान क्लाउड प्रीफेक्चर में एक सर्वोच्च प्रमुख शक्ति का शिष्य नहीं था, लेकिन उसका अस्तित्व ऐसा था जहाँ उसे दूसरों द्वारा अनदेखा नहीं किया जा सकता था।
मुयान के गुरु घोस्ट के नाम के कृपाण का उपयोग करने की कला में एक सच्चे ग्रैंडमास्टर थे। उसकी शक्ति अत्यधिक भयानक थी और वह ऐसी थी जिससे मेघ प्रांत की महान शक्तियाँ भी डरती थीं। उनके गुरु की एक विशेष विशेषता थी, कृपाण म्यान से न छूटे तो ठीक था, लेकिन प्रकाश देखते ही रक्त अवश्य बहेगा, चाहे वह उनके विरोधी हों या स्वयं से। इसलिए मुयान के गुरु का नाम मृत्यु के कृपाण के रूप में था। सेबर लॉर्ड का केवल एक ही शिष्य था और वह कोई और नहीं बल्कि घोस्ट सेबर म्यूयान था। मुयान को अपने गुरु की यह विशेष विशेषता पूरी तरह से विरासत में मिली थी। या तो उसने अपनी ब्लेड नहीं खींची, या यदि वह करता तो खून निश्चित रूप से बहता। इसलिए युवा पीढ़ी के बीच घोस्ट सेबर म्यू यान एक ऐसा अस्तित्व था, जिसका विरोध करने की बहुत से लोग हिम्मत नहीं करते थे। क्योंकि अगर उसने अपनी कृपाण खींची तो वापसी का कोई मतलब नहीं होगा। यह सोचने के लिए कि घोस्ट सेबर मुयान भी दिखाई दिया है, लोगों की निगाहें तेज़ी से चमक उठीं और उनकी उपस्थिति से काफ़ी हैरान महसूस किया। इस युवा साथी ने अपना नाम नहीं बताया और बहुतों ने उसे पहले नहीं देखा था। इसलिए भीड़ के बीच बैठते समय वह अगोचर था। वे उसे केवल प्रतिष्ठा से जानते थे और कहा जाता था कि घोस्ट सेबर मुयान और चेरोन के बीच बहुत अच्छे संबंध थे। उसने चेरोन की मदद मांगी थी कि वह उसके लिए पहले कई कृपाण बना सके और ये सभी उसके शरीर के चारों ओर छिपे हुए थे। मुयान और आदित्य ने एक दूसरे को देखा और मुस्कराए, दोनों ने एक दूसरे को सिर हिलाया। भूत कृपाण मुयान, मैंने आपके बारे में लंबे समय से सुना है। यह कहा जाता है कि आपकी कृपाण की गति बहुत तेज है, इतनी तेज कि आपके लक्ष्य का सिर काटने के बाद भी उसे पता भी नहीं चलेगा कि वह मर चुका है। शुलियाओ ने घोस्ट सेबर को देखा, उसकी आँखें ठंडक से चमक रही थीं। इस घोस्ट सेबर म्यू यान ने बीच में हस्तक्षेप किया और नियॉन का मज़ाक उड़ाया। यह स्पष्ट था कि वह उनके पक्ष में नहीं था। हालाँकि घोस्ट सेबर म्यू यान की प्रतिष्ठा बहुत अधिक थी, वह प्रसिद्ध मिरियड सेज अकादमी के शिष्य थे। जब भव्यता प्रदर्शित करने की बात आती है तो वह कमज़ोरी कैसे दिखा सकता है? यह अभी भी ठीक है। क्या आप इसे देखना चाहते हैं? मुयान ने अचानक अपना सिर झुका लिया और सीधे शुलुयाओ को घूरने लगा और उसके चेहरे पर एक चिढ़ा देने वाली मुस्कान आ गई। शुलुयाओ अनैच्छिक रूप से थोड़ा कांपने लगा। उसकी मुट्ठी बंधी हुई थी और गुस्से से कांप रही थी। यह म्यू यान उसे उत्तेजित कर रहा था। भविष्य में एक अवसर होगा। हालाँकि इस मामले का अब आपसे कोई लेना देना नहीं है। कुछ लोग जिनकी आँखें नहीं हैं, उन्होंने गलत शब्द कहे हैं, इसलिए हम उन्हें पहले सबक सिखाएँगे कि उन्हें अपने सामने कैसे व्यवहार करना चाहिए। वरिष्ठ शुलुयाओ ने अंतः म्यू यान की सीधी चुनौती को भी चकमा दे दिया और भाले को वापस आदित्य की ओर निर्देशित कर दिया। ऐसा लगता है कि आप सात तलवार संप्रदाय से अलग नहीं हैं। आप अपनी अकादमी की प्रतिष्ठा को धूमिल कर रहे हैं, मुयान मज़ाक उड़ाते हुए हंसा। हमें स्वाभाविक रूप से उन लोगों को सबक सिखाना होगा जो गलत बातें कहते हैं।
आपके और मेरे लिए, हमारे लिए कुछ संघर्ष होना सामान्य है। लेकिन उसके लिए, उसके पास अपना मुँह बंद करने की क्या योग्यता है? जियांग यान ने अशिष्टता से आदित्य की ओर उंगली उठाई। मैं इस बात से पूरी तरह सहमत हूँ। हमें पहले उसे अनुशासित करना चाहिए और उसके बाद ही आप दोनों के बीच मामले को सुलझाना चाहिए। बैटल हेवन के इमॉर्टल मैनर के जूरियस ने एक शो देखने का रवैया अपनाया, क्योंकि उसने आग की लपटों को और भड़का दिया। आदित्य की नज़र इन लोगों पर पड़ी। उनका स्वभाव कितना भी अच्छा क्यों न हो, इन लोगों द्वारा लगातार तिरस्कार का सामना करने पर एक साधु को भी अपने हृदय में रोष की ज्वाला महसूस होगी। उसने उन पर नज़र डाली और बोला, असंख्य साधु अकादमी, सात तलवार संप्रदाय, युद्ध स्वर्ग अमर मनोर, जियांग कबीले। क्या ये सभी बहुत शक्तिशाली हैं? जैसे ही उनकी आवाज़ का स्वर फीका पड़ गया, सभी की निगाहें आदित्य पर टिक गईं, जैसे उनकी आँखों में तिरस्कार झलक गया। उन्होंने जिन शक्तियों का उल्लेख किया, वे सभी क्लाउड प्रांत की सर्वोच्च प्रमुख शक्तियाँ थीं, वे स्वाभाविक रूप से अत्यंत शक्तिशाली हैं। क्या तुम बकवास कर रहे हो? जियांग यान ने उपहास किया। कमज़ोर लोगों को धमकाने के लिए एक शक्तिशाली पृष्ठभूमि पर भरोसा करते हुए कम से कम उनका यह पहलू काफ़ी मज़बूत लगता है। आप में से किसी ने भी चेरोन या म्यू यान को चुनौती देने की हिम्मत नहीं की, लेकिन अपने भाले मुझ पर लक्षित किए। इसने वास्तव में मेरे क्षितिज को विस्तृत किया है। ओह, वैसे क्या आपके जियांग कबीले में से एक ठीक पहले नहीं मरा था क्योंकि उसने कमज़ोर दिखाई देने वाले किसी को धमकाने की कोशिश की थी? लेकिन आखिरकार जियांग कबीले के चेहरे पर चाबुक मारा गया और जियांग कुआंग को भी मार दिया गया, जिसके कारण गिरफ्तारी के आदेश प्रकाशित हुए क्लाउड टावर्स द्वारा। या आप सभी ने सोचा था कि सिर्फ़ इसलिए कि किसी ने भी इसके पीछे के कारण को सार्वजनिक नहीं किया, आप इस तथ्य को क्लाउड प्रांत में लोगों से छिपाने में सफल होंगे। क्या आप नहीं जानते कि अब जियांग कबीले का नाम है मज़ाक का पात्र? यह सोचना कि आप अभी भी यहाँ इतने अत्याचारी व्यवहार कर रहे हैं, कितना हास्यास्पद है। आदित्य के व्यंग्यात्मक शब्द जियांग कबीले के घाव पर नमक लगाने के समान थे। जियांग यान की अभिव्यक्ति तुरंत राख हो गई और देखने में बेहद भद्दा हो गया। क्या आप मौत को दावत दे रहे हैं? जियांग यान आइसिली ने कहा। क्या आप इस बात से शर्मिंदा हैं कि यह क्रोध में बदल गया? आदित्य ने उड़ाया मज़ाक उसने अपने सामने खड़े लोगों की तरफ़ हाथ दिखाया। आप सभी मानते हैं कि आप असाधारण हैं और मुझे अपमानित करने के लिए शब्दों का इस्तेमाल किया, मेरे सामने एक चींटी की तरह अस्तित्व का व्यवहार किया। आप कितने लंबे और ऊँचे हैं? अपमानित होने के बाद मेरे पास भी नहीं है जवाब देने की योग्यता। जैसे ही उन्होंने बात की, आदित्य की आँखें तलवारों की तरह तेज हो गईं क्योंकि यह भीड़ के माध्यम से रेंगती हुई उन लोगों को घूर रही थी जिन्होंने उन्हें पहले निशाना बनाया था। लेकिन तुम लोग सही हो। मेरा साधना आधार अधिक नहीं है। मैं केवल आकाशीय घटना के तीसरे स्तर पर हूँ और मैं क्लाउड प्रीफेक्चर में किसी भी बड़ी शक्तियों से नहीं आता हूँ। लेकिन इसका क्या? क्या आप सभी वास्तव में बहुत मज़बूत हैं?
क्या आपके संप्रदाय के सदस्य नहीं हैं जिनके पास मेरे समान साधना आधार हैं? उन्हें मुझसे लड़ने के लिए कैसे बुलाया जाए? क्या आप मानते हैं कि मैं अकेला ही सभी तीसरे स्तर के आरोही को संभालने के लिए पर्याप्त हूँ जो वर्तमान में सभी से संयुक्त हैं प्रमुख शक्तियाँ? आदित्य को घूरते हुए भीड़ के चेहरे पर आश्चर्य के भाव थे। वह न बोले तो ठीक है, लेकिन एक बार जब उन्होंने अपना मुँह खोला तो उन्होंने उपस्थित सभी लोगों को चकित कर दिया। क्या यह आदमी पागल हो गया है? इन प्रमुख शक्तियों के इतने सारे शिष्यों के साथ, भले ही वे उसी दायरे में हों, वह अकेले इतने सारे लोगों को कैसे संभाल सकता है? उसने वास्तव में ऐसे शब्द कहने का साहस किया। कितनी अदूरदर्शी, क्या तुम सच में विश्वास करती हो कि तुम अचूक हो? जियांग यान की अभिव्यक्ति भारी हो गई। इस आदमी ने कहा कि वह अकेले हमारे सभी चेहरों को मारना चाहता है। आप सभी क्या सोचते हैं? सात तलवार संप्रदाय के नियॉन ने ठंडेपन से बात की। कितना दिलचस्प है यह सोचना कि हम जियांगलिंग किंग के भोज में ऐसा मज़ाक भी सुन सकते हैं। मेरियड सेज एकेडमी के शुलुयाओ ने आदित्य पर व्यंग्यात्मक टिप्पणी करते हुए उसे देखा। बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर से जूरियस के चेहरे पर अवमानना की नज़र थी। उसने अपने पीछे कई लोगों पर नज़र डाली जो बैटल हेवन के अमर मनोर के सभी सदस्य थे। जब वह मुस्कुराया, उसे मारने का कोई दबाव नहीं होना चाहिए। कोई समस्या नहीं, उसके पीछे वालों ने हल्के से सिर हिलाया। उसके बाद जूरियस पेई तियानयुआन की ओर मुड़ा और हंसा, मेरे राजा, चूँकि यह आदमी इतना आश्वस्त है तो हम आज भोज में चीज़ों को जीवंत करने के लिए एक मुकाबला मैच की व्यवस्था कैसे करें? पेई तियानयुआन ने जूरियस को देखा और मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। चूँकि हर कोई ऐसा महसूस करता है, मैं स्वाभाविक रूप से इसे अस्वीकार नहीं करूँगा। ड्रिफ्ट स्नो इन के ऊपर का दृश्य बहुत सुंदर है। अगर चीज़ों को जीवंत करने के लिए एक मुकाबला मैच हो सकता है तो यह सबसे अच्छा होगा। मेरे राजा, अगर भोज के दौरान खून बहता है तो कृपया हमें अग्रिम रूप से क्षमा करें, जूरियस बोला। पेई तियानयुआन ने सहजता से अपने हाथों को लहराया, सच्ची लड़ाई में कोई केवल मुक्केबाजी के स्तर पर कैसे रुक सकता है? असली के लिए लड़ना स्वाभाविक है। जब तक आप सभी सहमत हैं, भले ही मृत्यु की घटना हो, कोई मेरी राय जानने की ज़रूरत है। आज मैं केवल एक दर्शक हूँ और इस कार्यक्रम के मेजबान आप सभी युवा पीढ़ी के नायक हैं। जियांगलिंग किंग वास्तव में एक सीधा सादा व्यक्ति है। सहमत होने के लिए धन्यवाद, जूरियस मुस्कुराया। तुरंत उसकी आँखों में एक बर्फीला रूप टिमटिमा गया क्योंकि उसने एक ठंडे इरादे को विकीर्ण कर दिया। उसने आदित्य की ओर देखा और बोला, तुम्हारे अहंकार के शब्दों से अज्ञानता की बू आती है, लेकिन मैं तुम्हें धमकाता नहीं हूँ। युद्ध अमर महल मेरे बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर के अधीन एक शक्ति है। मेरे पीछे वहाँ से तीन तीसरे स्तर के आरोही हैं और वे तुम्हारे शब्दों की त्रुटि को समझने के लिए पर्याप्त हैं। उसे कुछ भी समझने की ज़रूरत नहीं है। उसे सीधे मार डालो। उसके शब्द कांटों की तरह हैं, बेहद कांटेदार और लोगों को दुखी करने वाले। नियॉन की सर्द अभिमानी खूबसूरत आँखें मारने के इरादे से टिमटिमा रही थीं। यह एक बात थी जब वह चेरोन द्वारा व्यंग्यात्मक रूप से बोली जाती थी, लेकिन यह सोचने के लिए कि एक अज्ञात अजनबी जिसकी कोई पृष्ठभूमि नहीं है, उसके खिलाफ अपने शब्दों का इस्तेमाल करने का साहस भी किया। उसका क्रोध कैसे ऊँचा नहीं हो सकता था? वह आदित्य को मारने के अलावा और कुछ नहीं चाहती थी। अगर वह अपंग है तो भी हम उसे जीवित रहने का रास्ता दे सकते हैं।
कम से कम उसे पता होगा कि भविष्य में अपने वरिष्ठों के सामने खुद को कैसे व्यवहार करना है। शूलुयाओं की आँखें भी पाले जैसी थीं। यह एक बुरा विचार नहीं है। जियान यान की उंगलियाँ उसके सामने टेबल पर घूम रही थीं, उसकी आँखों में भारी तिरस्कार भरा हुआ था। जिस दृष्टि से वह आदित्य को देखता था, वह किसी मृत व्यक्ति को देखने के समान था। क्या तुम सब मुझे इतनी बुरी तरह मरना चाहते हो? आदित्य की आँखों में तेज की एक चमक चमक उठी। चेरोन जो आदित्य के पास था, वह अब भी पहले की तरह शांत था। उनका मानना था कि नौ अमर्त घंटियों को प्रतिध्वनित करने में सक्षम व्यक्ति के लिए यह बिल्कुल भी समस्या नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा कोई नहीं जानता था कि आदित्य ही वह था जिसने इसे पूरा किया। यह स्पष्ट था कि उसका यह नया दोस्त कोई हाई प्रोफ़ाइल चरित्र नहीं था। चूँकि उन्होंने आज ऐसी बात कहने की हिम्मत की है तो वह ज़रूर कर पाएँगे। इसलिए चेरोन ने केवल अपना शराब का प्याला उठाया क्योंकि उसके चेहरे पर एक शो का आनंद लेने की अभिव्यक्ति दिखाई दी। मुयान भी चुपचाप वहीं बैठ गई। घोस्ट सेबर म्यू यान हमेशा युद्ध में असाधारण रुचि रखता था। उसका मानना था कि चूँकि यह व्यक्ति चेरोन का मित्र था, इसलिए निश्चित रूप से उसके पास असाधारण पहलू थे। और इस समय वार इम्मोर्टल पैलेस के तीन तीसरे स्तर के आरोही पहले से ही भोज के ऊपर हवाई क्षेत्र में खड़े थे। दरअसल यहाँ लड़ाई के लिए जगह थोड़ी बहुत छोटी थी, लेकिन अगर चीज़ों को अच्छी तरह से नियंत्रित किया जाता तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा आज यहाँ दर्शक सभी बहुत मज़बूत थे। लड़ाई के झटके उन्हें प्रभावित नहीं कर पाएँगे। भाड़ में जाओ बाहर, उन तीनों में से एक ने आदित्य को घूरते हुए कहा कि वह बर्फीले ढंग से बोल रहा है। जैसे ही वातावरण अचानक खून की गंध से भर गया, तीव्र हत्या के इरादे की लहर उसके पास से निकल गई। आदित्य वहीं बैठा रहा, अपना शराब का प्याला उठाकर और चुपचाप अपनी शराब पीता रहा। उसने अपना सिर झुकाया और तीनों विरोधियों को घूरते हुए कहा, मैं यहाँ सर्कस में बंदर की तरह अभिनय करने नहीं आया हूँ। मैं दूसरे के मनोरंजन के लिए नहीं लड़ता। यह मेरे युद्ध पथ का अपमान होगा। पफट एक कर्कश सी ठिठोली भरी हँसी गूंज उठी, नियॉन की आँखों में उपहास भर गया और उसने उत्तर दिया, पहले तुम इतनी दबंग तरीके से बात नहीं करती थीं। अब तुम वास्तव में लड़ाई को चकमा देने के लिए इस तरह के कारण का उपयोग करने की कोशिश कर रही हो। ऐसा चरित्र जैसे तुम मेरे साथ उसी भोज में शामिल होना वास्तव में मेरे लिए अपमान के अलावा और कुछ नहीं है। उसके बोलने के बाद बहुतों की हँसी छूट गई। इस युवक की बातें थोड़ी हास्यास्पद थीं। हालाँकि जैसे ही उनकी कर्कश हँसी गूंजी, आदित्य की नज़र उन पर पड़ी और उनकी आँखों से ठंडी रोशनी फूट पड़ी। उसने अपनी हथेलियाँ उठाईं और तुरंत सूक्ष्म प्रकाश चमक उठा। देदीप्यमान भयानक रनिक चमक ने उसके हाथों को ढक दिया, चकाचौंध से विकीर्ण। गड़गड़ाहट जैसे ही आदित्य ने अपनी हथेली को आगे बढ़ाया, तीसरे स्तर के तीन आरोहियों को निशाना बनाते हुए एक विशाल विस्फोटक ध्वनि गड़गड़ाई। यह हथेली की छाप हवा के माध्यम से टूटते हुए तारे के समान दिखाई देती है, जिसमें तारों को पकड़ने और चंद्रमा को नीचे गिराने की शक्ति होती है, बिजली की गति से चलती है, जिसमें एक दमघोंटू विनाशकारी ऊर्जा होती है।
तीनों के हाव भाव एकदम बदल गए, उन्हें केवल ऐसा लगा जैसे कोई तारामंडल ठीक उनकी ओर टूट रहा हो। अपनी पूरी ताकत को समेटते हुए उन्होंने बचाव के लिए अपनी हथेलियाँ उठा लीं। हालाँकि गड़गड़ाहट की आवाज़ गूंजी और एक ही पल में तीनों के शरीर प्रभाव से चकनाचूर हो गए। हथेली की छाप से सूक्ष्म प्रकाश अभी भी चमक रहा था, लेकिन चमकदार तारों वाली रोशनी के नीचे केवल धूल के कण दिखाई दे रहे थे। तीसरे स्तर के तीन लग्नों को इतनी ज़ोर से कुचला गया कि उनके शरीर का एक हिस्सा भी नहीं बचा। पहले की जोरदार हँसी तुरंत बंद हो गई। शराब के प्याले को पकड़े हुए आदित्य का बाया हाथ धीरे धीरे नीचे गिरा। मेज के संपर्क में आने वाली प्याली की हल्की आवाज़ सन्नाटे में बेहद स्पष्ट सुनाई दे रही थी। नियॉन की आँखों में उपहास भरी मुस्कान भी कठोर हो गई। आदित्य ने युद्ध करने की हिम्मत नहीं की। उसकी हँसी की आवाज़ फीकी पड़ने से पहले ही आदित्य ने उसे सीधे एक ही बार से जवाब दे दिया। यह उसके चेहरे पर थप्पड़ मारने जैसा था और इस जवाब से ज़्यादा जोरदार कुछ नहीं था। न केवल नियॉन के लिए। जो लोग पहले हंसे थे, उन सभी ने महसूस किया कि उनके चेहरे पर ज़ोर से थप्पड़ मारा जा रहा है। उनके चेहरे उदास हो गए थे, उनके पास यह स्वीकार करने का कोई उपाय नहीं था कि क्या हो रहा है। क्या यह आपके युद्ध स्वर्ग के अमर मनोर का तथाकथित गौरव है? वास्तव में हास्यास्पद है, आदित्य शांति से बोला। उनकी आवाज़ का ज़ोर नहीं था, फिर भी उनके शब्द उन लोगों के मुँह पर एक और तमाचा की तरह थे जो पहले हँसते थे। इससे पहले जब जूरियस ने जियांगलिंग राजा के साथ बात की थी तो यह स्पष्ट था कि उसने पहले ही आदित्य को शिकार के शिकार के रूप में माना था और उसे आसानी से मार दिया जा सकता था। आदित्य की किस्मत में इस भोज में मौजूद लोगों के लिए हथेलियों में नाचते हुए एक विदूषक बनना था। हालाँकि पलक झपकते ही आदित्य ने उन्हें यह बताने के लिए सबसे दबंग तरीका इस्तेमाल किया कि उन्हें प्रमुख शक्तियों से इन सदस्यों को मारने के लिए खड़े होने की भी आवश्यकता नहीं है। उसके लिए वहाँ बैठना और इत्मीनान से शराब पीना भी काफ़ी था। उनके मनोरंजन के लिए युद्ध में प्रवेश करते हुए एक विदूषक के रूप में कार्य करने के लिए उन्हें परेशान नहीं किया जा सकता था। उनका युद्ध पथ कुछ ऐसा नहीं था जिसका उपयोग चीज़ों को जीवंत करने के लिए किया जा सकता था, बल्कि इसका उपयोग उन जैसे लोगों के चेहरों पर तमाचा मारने के लिए किया जाता था। जूरियस ने अपने गुस्से को दबा दिया। वह इतना चौंक गया कि उसने कुछ नहीं कहा और आदित्य के अहंकारी शब्दों का जवाब देने का कोई विचार नहीं था। सच्चाई सबके सामने थी, वह इसका खंडन कैसे कर सकता था? वॉर इमोर्टल पैलेस के विशेषज्ञ, उनके बैटल हेवंस इमोर्टल मैनर के तहत एक अधीनस्थ शक्ति एक भी हमले के लिए खड़े होने में सक्षम नहीं थे और सीधे कीड़ों पर पेट भरने की तरह मारे गए थे। अहंकारी लोगों का एक झुंड सोचता है कि वे उच्च और शक्तिशाली हैं, एक दूसरे की स्थिति को ऊँचा करने के लिए शब्द बोलते हैं, लेकिन आप में से कितने वास्तव में असाधारण हैं? बेवकूफों के झुंड के अलावा कुछ नहीं, आदित्य ने जारी रखा। अभी उसकी निगाह जियांगलिंग राजा पेई तियानयुआन की ओर मुड़ी, जब उसने कहा, मेरे राजा, चूँकि इस जूनियर का यहाँ बहुत स्वागत नहीं है, इसलिए मैं मूड खराब करने से बचने के लिए निकल जाऊँगा। उसके बोलने के बाद आदित्य खड़ा हुआ और मुड़कर दूर चला गया। जियांगलिंग देश का यह राजा बेहद विनम्र था और प्रमुख शक्तियों के शिष्यों का पक्षधर था। लेकिन वह आदित्य स्पष्ट रूप से अलग थे।
साथ ही उनकी ऐसी सेटिंग में रहने की कोई इच्छा नहीं थी। यह उसके अनुकूल नहीं था। हालाँकि यहाँ के दृश्य सुंदर हैं और अभी भी ड्रिफ्ट स्नो मास्टर और अमर जेड की मार्मिक कहानी थी, अभिनय की भूमिकाओं में सभी लोग बदल गए हैं। तुम मेरे आदमियों को मारकर ऐसे ही चले जाना चाहते हो? इस समय एक हिमानी आवाज़ ने हवा भर दी। आदित्य ने शुरू किया, उसके कदम धीमे हो गए जैसे ही उसने जूरियस का सामना किया। उसके चेहरे पर एक भ्रूभंग छा गया और उसकी आँखें कटाक्ष से चमक उठीं, यह ठीक है, अगर बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर के लोग बेकार हैं। लेकिन किसने सोचा होगा कि तुम इस हद तक बेशर्म हो जाओगे? मैंने वास्तव में अपने क्षितिज को व्यापक बना दिया है। मेरे क्षितिज भी व्यापक हैं, भूत कृपाण मुयान हंस पड़ा। जूरियस, पहले तुमने अपने अधीनस्थों को उसे मारने के लिए कहा था, यह कुछ ऐसा है जो उपस्थित सभी लोग देख सकते हैं। अब जब तुम्हारे अधीनस्थों की ताकत कम है और वे उसके द्वारा मारे गए हैं तो वास्तव में तुम्हारे पास ऐसे शब्द बोलने का साहस था। आपने वास्तव में युद्ध के स्वर्ग अमर मनोर को शर्मसार कर दिया है। जुरियस के चरित्र के लिए तिरस्कार से भरे चेरोन ने भी मज़ाक उड़ाया। मुझे इसकी परवाह नहीं है। मैं केवल इतना जानता हूँ कि चूँकि आपने मेरे बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर के सदस्यों को मार डाला है, इसलिए आपको अपना जीवन पीछे छोड़ देना चाहिए। जूरियस की आवाज़ प्रभुत्व से भरी हुई थी क्योंकि एक भयानक लड़ाई का इरादा उससे निकला था। उसके पीछे खड़े युद्ध अमर महल के सभी लोगों ने अपना शक्तिशाली आभामंडल छोड़ा, मानो वे आदित्य को यहीं और अभी मारना चाहते हों। अगर उन्होंने आज आदित्य को यहाँ से जाने दिया तो बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर का नाम ज़रूर बदनाम होगा। चूँकि उसने उनके सदस्यों को मार डाला था, इसलिए उसे यहाँ अपना जीवन छोड़ना पड़ा। केवल तभी लोगों को याद होगा कि उनका युद्ध स्वर्ग अमर मनोर कितना दबंग था और न कि कैसे उन्होंने नियमों की अनदेखी की। किसी भी मामले में साधकों की दुनिया में नियम अनावश्यक थे। सब कुछ ताकत पर निर्भर था, जो सबसे मज़बूत होगा, वही नियम बनाएगा। जो गंदे शब्द तुमने मुझसे बोले, क्या तुम्हें लगता है कि तुम ऐसे ही छोड़ सकते हो? अभी नियॉन ने भी बात की। सात तलवार संप्रदाय के अन्य विशेषज्ञ क्रमशः खड़े हो गए क्योंकि उनके शरीर से तलवार का इरादा हवा में फैल गया था, जिससे उपस्थित सभी लोगों को दबाव की भावना महसूस हो रही थी। तुम लोग सच में बेशर्म हो, पेई यू ने व्यंग्यात्मक टिप्पणी करते हुए अपनी निगाहें उन पर घुमाई। पे यू, तुम्हें यहाँ बात करने का कोई अधिकार नहीं है। अभी यहाँ आओ केवल यह सुनने के बाद कि इस समय जियांग यान के पास बैठे पेई जियो ने पेई यू को डांटना शुरू कर दिया। एक क्षण बाद पेई यू ने पेई जियो की ओर अपनी निगाहें घुमाई, उसकी आँखें एक जिद्दी जिद से भर गईं। पेई यू, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। मेरे पास आओ। इस समय जियांगलिंग राजा पेई तियानुआन को भी बोलना पड़ा। उसके लहजे में एक राजसीता थी, ज़ाहिर है, वह पेई यू को इस विस्फोटक स्थिति में भाग लेने के लिए तैयार नहीं था। पेई यू ने पेई तियानुआन को देखा, लेकिन उसकी आँखों में जिद्दी रोशनी पहले जैसी थी। उसने वास्तव में अपना सिर हिलाया, जिससे पेई तियानुआन का चेहरा ठंडा पड़ गया। दिलेर जैसे जैसे उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ती गई, वातावरण में तापमान कुछ डिग्री गिर गया। पे यू ने पेई तियानुआन को घूरते हुए कहा, मेरे राजा, आपको वास्तव में इस अन्याय के बारे में कुछ करना चाहिए। पेई तियानुआन ने जिन आँखों से पेई यू को देखा था, वे अब पहले की तरह दोस्ताना नहीं थीं।
वह उससे बेहद निराश था। पेई तियान युआन के बगल में किसी ने कहा, मिस पेई यू, आपको एक तर्क को समझना चाहिए। एक ही श्रेणी के लोगों में अक्सर संघर्ष होता है, लेकिन जब तक कोई मौत नहीं होती है, तब तक सब कुछ सुलझाया जा सकता है। एक विरोधी होना भी कुछ ऐसा है जो तेजी से सुधार कर सकता है। लेकिन जब एक अलग स्तर के लोगों का सामना करना पड़ता है तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो संभव नहीं होती हैं। वह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि हान डोंगजियांग था, जो कि नाइन पीक इमोर्टल कोर्ट का एक शिष्य था, जो कि क्लाउड प्रीफेक्चर की सर्वोच्च प्रमुख शक्तियों में से एक है। हालाँकि उनकी बातें सुनने में अप्रिय थीं, लेकिन यह सच्चाई के अलावा और कुछ नहीं थी। उदाहरण के लिए, यदि संघर्ष करने वाले व्यक्ति चेरोन और जियांग यान थे, हालाँकि वे दुश्मन हैं, वे एक दूसरे को सुधारने के लिए प्रेरणा का एक निरंतर स्रोत भी हैं। वे एक दूसरे को मारने के लिए बिल्कुल नहीं निकलेंगे। लेकिन आदित्य अलग थे। सभी का मानना था कि वह जियांग यान और अन्य लोगों की तुलना में एक अलग स्तर का है, उसके पास उनका विरोधी बनने की कोई योग्यता नहीं थी, फिर भी वह इतना निर्लज्ज और अहंकारी था। उस स्थिति में जो उसका इंतजार कर रहा है, वह केवल प्रलय का दिन होगा। यदि चेरोन उसकी रक्षा करना चाहे तो भी ऐसा करना अत्यंत कठिन होगा। ये लोग इतनी आसानी से आदित्य को माफ नहीं करेंगे। जहाँ तक जियांगलिंग राजा पेई तियान युआन की बात है, स्वाभाविक रूप से वह इस मामले से निपटने के लिए परेशान नहीं हो सकते थे। यदि कोई इस भोज के दौरान चेरोन से निपटना चाहता था, जो उसने आयोजित किया था, तो वह निश्चित रूप से चेरोन की सहायता के लिए आगे आएगा। लेकिन चूँकि लक्ष्य आदित्य था, वह अपना समय बर्बाद करने के लिए परेशान नहीं हो सकता था। आदित्य ने हान डोंगजियांग, जियांग यान और अन्य लोगों को घूर कर देखा जो उसे निशाना बना रहे थे। ठंडी रोशनी के संकेत से उसकी शांत आँखें टिमटिमा उठीं। मिस पे यू, इन लोगों से परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। कृपया पहले लौट आएँ। आदित्य ने सबसे पहले पेई यू से बात की, उसके बाद उन्होंने पेई तियानयुआन पर एक नजर डालते हुए कहा, हालाँकि इस जगह में सुंदर दृश्य, भोजन और यहाँ तक कि एक सुंदर किंवदंती भी है। ये लोग किसी का उत्साह खराब करने में उस्ताद हैं। जो अलग अलग रास्तों पर चलते हैं, एक साथ योजना नहीं बना सकते। अलविदा। जैसे ही उन्होंने बात की, आदित्य का सिलहूट झिलमिला उठा, जैसे ही वह आकाश में उड़ गया, बिजली की गति के साथ आगे बढ़ रहा था। छोड़ना चाहते हैं, Jurius of the battle heavens immortal manor ने ठंडेपन से पूछताछ की। उससे निकलने वाला हत्या का इरादा बेहद भयानक था, साथ में एक उग्र क्रूर युद्ध का इरादा भी था। उसने अपनी मुट्ठी उठाई और हवा की ओर मुक्का मारा। क्षण भर में एक भयानक युद्ध जानवर दिखाई दिया, इसकी दहाड़ आकाश को हिला रही है क्योंकि यह आदित्य की ओर उछला। हालाँकि आदित्य ने चकमा दिया, वह धुंधली छाया में बदल गया, जो आसमान में छाई हुई थी। अंतरिक्ष के माध्यम से विस्फोट किए गए भयानक गड़गड़ाहट के हमले प्रतिध्वनियों ने जमीन को भी हल्के से हिला दिया। जूरियस की आँखें सिकुड़ गईं। उसने देखा कि आदित्य हमलों के बावजूद जरा भी धीमा नहीं हुआ और आगे उड़ता रहा। ठंडी सूंघते हुए वह सीधे आसमान में उड़ गया और साथ ही आदित्य की दिशा में भी चला गया। उससे निकलने वाली आभा आसमान छू गई और शक्तिशाली पलटाव बल के कारण बड़ी बड़ी दरारें दिखाई देने के कारण जमीन से गूंजने लगी।
नियॉन की आँखों में ठंडक आ गई, वह भी आगे बढ़ गई और उसकी तलवार उसके म्यान से उड़ गई। उस पर कदम रखते हुए उसने आदित्य का पीछा किया। क्या आपको लगता है कि आप बच सकते हैं? जियांग यान, शुलुयाओ और बाकी लोग भी उसी तरह उसका पीछा करने लगे। पलक झपकते ही भोज में शामिल होने वाले कई लोग हवा में उड़ गए। मूल उपस्थित लोगों में से आधे से भी कम रह गए। इस दृश्य ने उनके चेहरों पर रुचि के कई भाव प्रकट किए। किसने उम्मीद की होगी कि जियांगलिंग किंग के भोज के दौरान एक संघर्ष होगा और भोज अभी शुरू हुआ था, लेकिन कई विशेषज्ञ अपने लक्ष्य का पीछा करने के लिए पहले ही निकल चुके थे। हालाँकि आदित्य का साधना आधार केवल दिव्य घटना के तीसरे स्तर पर था, इन लोगों द्वारा मारे जाने से पहले यह बहुत लंबा नहीं होगा और वे जल्द ही भोज में वापस आ जाएँगे। उन विशेषज्ञों ने जो अभी भी पीछे रह गए थे, उनके प्रति थोड़ी सहानुभूति महसूस की। हालाँकि यह युवक असाधारण था, लेकिन वह नहीं जानता था कि उसके लिए क्या अच्छा है। जैसा कि हान डोंगजियांग ने कहा था, अगर आदित्य वंडरगेट इमोर्टल मैनर के शिष्य थे और चेरोन के समान पृष्ठभूमि साझा करते थे तो वे उन लोगों का बहुत अच्छी तरह से विरोध कर सकते थे और अगर वह उनके खिलाफ कार्रवाई करते तो भी ठीक था। लेकिन क्योंकि उसके पीछे कोई पृष्ठभूमि नहीं थी, फिर भी वह नहीं जानता था कि कब पीछे हटना है और मौत को दावत देने के लिए उत्सुक था। वे केवल आदित्य की अज्ञानता पर अपने दिलों में आहें भर सकते थे कि न जाने कब एक कदम पीछे हटना है। विशाल अमर लोकों में उनके जैसे कई लोग थे जिनकी प्रतिभाएँ उत्कृष्ट थीं, लेकिन वे सभी अकाल मृत्यु को प्राप्त हुए क्योंकि वे अपने क्रोध को नियंत्रित नहीं कर सके। इस तरह के परिदृश्य बहुत आम थे। पेई तियानुआन ने इससे पहले खुद कई युवा प्रतिभाओं का पतन देखा था। वह अमर लोकों के नियमों से भलीभांति परिचित था। वर्तमान में पेई तियानुआन का चेहरा अत्यधिक शांत था। उसने केवल अपना शराब का प्याला उठाया और उसे क्लाउड टॉवर साधु संप्रदाय के जी कोंग को टोस्ट करने के लिए उठाया। दोनों अपनी शराब का आनंद ले रहे थे। उसके बाद पे तियानुआन ने अपना शराब का प्याला उठाते हुए सभी की ओर रुख किया और मुस्कुराया, इन छोटी छोटी बातों को हर किसी के आनंद का मूड खराब न करने दें। चलो पहले पीते हैं, जब तक हम उनकी वापसी का इंतजार करते हैं। जियांगलिंग किंग, आप बहुत विनम्र हैं। आपके आतिथ्य के लिए जियांगलिंग किंग और टॉवर लॉर्ड जी कोंग को बहुत बहुत धन्यवाद। कई ने विनम्रता से कहा, सभी अपना सम्मान दिखा रहे हैं। केवल पेई यू का चेहरा जो पेई तियानुआन की तरफ था, पीला और भद्दा बना रहा। इस वक्त आदित्य हवा में उड़ रहे थे। उसके नीचे का बर्फीला परिदृश्य धरती पर स्वर्ग जैसा था, बेहद खूबसूरत। अफसोस की बात है कि अब उनके पास पूरी तरह से उनकी प्रशंसा करने का समय नहीं था। उसकी गति बिजली की तरह तेज थी और प्रकाश की किरण की तरह हवा में फैल गई। थोड़े ही समय में वह पहले ही ड्रिफ्ट स्नो इन के क्षेत्र को छोड़ चुका था और सीधे ड्रिफ्ट स्नो शहर के केंद्र की ओर जा रहा था। प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञ उसके पीछे पीछे चल रहे थे। इन लोगों के चेहरों पर भाव ठंडे थे, मारने के इरादे से चमक रहे थे। सबने अपने दिव्य अस्त्र शस्त्र निकाले और अदम्य वेग से आदित्य के पीछे दौड़ पड़े। ये लोग प्रमुख शक्तियों से होने के कारण स्वाभाविक रूप से सभी अत्यंत शक्तिशाली थे। चेरोन, मैं आज हमारे संघर्ष को अस्थायी रूप से भूल सकता हूँ।
लेकिन आप इस मामले में हस्तक्षेप नहीं कर सकते। शुलुयाओ ने चेरोन को देखा जो आदित्य के बाद भी उड़ गया था। उनकी गति यहाँ सबसे तेज थी। चेरोन ने उसकी ओर ठंडी निगाह से देखा क्योंकि उसकी आँखों में तिरस्कार की झलक दिख रही थी। भूत कृपाण मुयान ने भी अपनी चपेट में ले लिया था। वह एक ऐसी गति के साथ उड़ गया जो न तो तेज थी और न ही धीमी, उसके हाथ उसकी पीठ के पीछे बंधे हुए थे। कोई नहीं जानता था कि वह क्या सोच रहा था। इन प्रतिभाओं के अलावा उनके अधीनस्थों ने भी बारीकी से अनुसरण किया। ड्रिफ्टस्नो शहर के भीतर बहुत से लोगों ने सिर उठाया और आसमान की ओर ताकने लगे। उन्होंने केवल भयानक सीटी की आवाजें सुनी क्योंकि कई सिलहूट हवा के माध्यम से झूम उठे, जिससे उनके दिलों में बड़ा झटका लगा। कौन थे ये विशेषज्ञ? क्या हुआ था? शहर के कई विशेषज्ञ तुरंत हवा में चले गए, साथ ही उन्होंने इन लोगों का पीछा किया, यह देखने के लिए कि हंगामा क्या था। लोगों की संख्या बढ़ती जा रही थी और कुछ ही समय बाद पूरे हवाई क्षेत्र में भीड़ हो गई थी। लोगों की संख्या एक बड़ी सेना के समान थी जो हवा में घूम रही थी। लेकिन सच तो यह है कि आदित्य को बैंक्वेट से विदा हुए अभी ज्यादा समय नहीं हुआ है। अपनी गति से वे पलक झपकते ही नौ अमरता की घंटियों के सामने आ पहुंचे। आदित्य की आकृति झिलमिला उठी क्योंकि वह सीधे विशाल प्राचीन घंटियों में से एक के सामने खड़ा हो गया था, जो उसकी असीम रोशनी में नहा रहा था। हवा में खड़े होने के कारण उसकी हरकत रुक गई। उसके पीछे अन्य विशेषज्ञ जल्द ही आ गए। हवा के झोंकों ने उनके आगमन की घोषणा की। क्या आपको लगता है कि आप आज भी जीवित रह सकते हैं? नियॉन की ठंडी अहंकारी निगाहें सीधे आदित्य को घूर रही थीं। उसकी आवाज में एक उच्च अहंकार था, जैसे उसके शरीर से तलवार की सीटी निकली। ऐसा महसूस हो रहा था कि यह जल्द ही किसी भी क्षण फट जाएगा। उसकी बर्फीली आंखों ने पहले ही आदित्य को मृतकों में से एक मान लिया। चेरॉन आदित्य के बगल में दिखाई दिया। वह जो हवा में था, वह भी इसी तरह विशाल घंटी द्वारा विकीर्ण प्रकाश में स्नान कर रहा था। नियॉन को घूरते हुए उन्होंने ठंडेपन से कहा, यदि आप हिम्मत करते हैं तो उसके खिलाफ कार्रवाई करने का प्रयास करें। नियॉन का चेहरा पाले से भी ठंडा हो गया। उसने चेरोन को देखा। यह हरामी वास्तव में अब भी आदित्य की रक्षा करना चाहता था। एक चाल चल रही है। वह निश्चित रूप से मर चुका है। मुझे आज उसका जीवन चाहिए, बैटल हेवंस इमॉर्टल मैनर के जूरियस ने टिप्पणी की। उसके पीछे विशेषज्ञ बादलों की तरह थे। यही तो मैं भी कहना चाहता था, शुलुयाओ ने जोड़ा। चेरोन को घूरते हुए जियान यान ठंडी हंसी। चेरोन, तुम उसकी रक्षा नहीं कर पाओगे। अभी पीछे हटो या तुम हमारे द्वारा गलती से घायल भी हो सकते हो। भाई चेरोन, चूंकि यह उनकी दुश्मनी है, इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि आप उन्हें खुद ही संभालने दें। आपको इसमें शामिल होने की जहमत क्यों उठानी चाहिए? पेइजियो जो हाल ही में पहुंचे थे, उनके शब्दों से चेरोन की आंखें चमक उठीं। ढीठ किंग मैनर के किसी व्यक्ति के रूप में आपको मूल रूप से तटस्थता की स्थिति लेनी चाहिए। भाई तियानवेन ने आपके किंग मैनर को बिल्कुल भी नाराज नहीं किया है, फिर भी आपके पास वास्तव में उसके प्रति हत्या का इरादा था। यदि आपने ऐसा केवल चापलूसी और चापलूसी करने के लिए किया है, इन लोगों पर आपका चरित्र वास्तव में बहुत निराशाजनक है।
भाई चेरोन, मैं तुम्हें केवल सद्भावना से मना रहा हूँ। पेइजियो का चेहरा ठंडा हो गया। आखिरकार वह अभी भी किंग मैनर का एक चुना हुआ व्यक्ति था और उसके पास बहुत मजबूत मुकाबला कौशल था। यदि चेरोन ने उसका सामना नहीं किया होता तो ठीक था, फिर भी उसने वास्तव में इतने अहंकार से जवाब देने का साहस किया। क्या आप सभी एक के साथ कई धमकाने की योजना बना रहे हैं? घोस्ट सेबर म्यू यान धीरे धीरे सामने आया और चेरोन के पास खड़ा हो गया। उसकी हरकतों से दूसरों के भाव कठोर हो गए। उनका ध्यान चेरॉन और म्यू यान पर टिका था। आदित्य उनकी नजरों में कोई खतरा नहीं था। वो कुछ ऐसा था जिसे आसानी से मारा जा सकता था, लेकिन चेरोन और म्यू यान अलग थे। दोनों की ताकत बहुत अधिक थी और उनके पास उनका समर्थन करने वाली शक्तिशाली पृष्ठभूमि थी। उनसे निपटना इतना आसान नहीं होने वाला था। चेरोन, मुयान, आपके नेक इरादों के लिए धन्यवाद, मैं इसकी सराहना करता हूं। लेकिन चूंकि ये लोग यहां मेरे लिए हैं, उन्हें आने दो, आदित्य ने शांति से कहा। उनके शब्दों ने चेरोन और म्यू यान दोनों को शुरू कर दिया। जिसके बाद आदित्य के बारे में सोचते हुए मुयान के चेहरे पर रुचि के भाव दिखाई दिए। बोलते ही उनके चेहरे पर एक मुस्कान आ गई। जरूर, चूंकि आपने इसे इस तरह रखा है, मैं मुयान तब हस्तक्षेप नहीं करूंगा। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स की ओर अपनी निगाहें फेरने से पहले चेरोन ने आदित्य पर एक गहरी नजर डाली, क्योंकि उसके चेहरे पर भी इसी तरह की मुस्कान आ गई थी। ठीक है, मैं भाई तियानवेन पर विश्वास करूंगी। बोलने के बाद चेरोन भी पीछे हट गया। वह और मुयान दोनों ही दर्शक बन गए और आदित्य को इन लोगों के खिलाफ अकेला छोड़ दिया। इनमें से प्रत्येक व्यक्ति का साधना आधार उससे ऊंचा है। हालांकि आदित्य को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। भीड़ में उसकी आंखें चमक उठीं जैसे ही वह बोला, अहंकारियों का एक झुंड जो केवल उन कमजोरों को धमकाना जानता है। आप लोग मानते थे कि आप दूसरों की तुलना में एक उच्च स्तर के हैं, लेकिन आप नहीं जानते कि आप सभी कितने दुखी हैं हैं। स्वघोषित प्रतिभाएं चरम पर हैं। मेरी नजर में आप सभी कचरे के ढेर के अलावा कुछ नहीं हैं। आपके पास इतना अहंकारी होने की क्या योग्यता है? यदि मेरी साधना का आधार आप सभी के बराबर है तो मैं सभी का सत्यानाश कर दूंगा। आप पूरी तरह से एक सांस की जगह में हैं। कितना बेशर्म। जब वहां मौजूद लोगों ने आदित्य की बातें सुनी तो उनके चेहरे और भी ठंडे पड़ गए। नियॉन अनैच्छिक रूप से बाहर निकल गई। उसकी आंखें पाले से झिलमिला रही थीं जैसे उसके पीछे तलवारों की एक कतार खड़ी हो गई हो। एक आदेश के साथ ये तलवारें साथ में फैल गईं, भयानक शक्ति के साथ आगे की ओर फूट पड़ी, एक के बाद एक आखिरी से अधिक शक्तिशाली। जब पहली तलवार आदित्य के पास पहुंची तो उसे पहले से ही एक मूसलाधार तलवार की लहर का एहसास हुआ। उसकी इच्छा के इरादे से असीम रूनिक लाइट ने उन्मादी रूप से नृत्य किया, जैसा कि आकाश और पृथ्वी के शिलालेख उसके चारों ओर घूमते थे, एक भयानक हथेली छाप में परिवर्तित हो गए, जिसे आदित्य ने पटक दिया। प्रभाव के क्षण में एक गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट गूंज उठी, जिससे यहाँ का स्थान प्रभाव से हिल गया। हालांकि तलवार हथेली में घुसने में विफल रही, लेकिन दूसरी तलवार पहले से ही चल रही थी और उसके भीतर एक तीव्र शक्ति थी जो स्वर्ग और पृथ्वी को हिला देने के लिए पर्याप्त थी। तीसरी तलवार और चौथी तलवार उसके पीछे पीछे चली, दूसरी से भी अधिक शक्तिशाली।
हालाँकि न्यॉन घमंडी थी, लेकिन उसके पास अपने शब्दों का समर्थन करने की ताकत थी। हालाँकि इस समय आदित्य के चारों ओर अनगिनत मात्रा में शिलालेख प्रवाहित होते हैं, जो एक सूक्ष्म खाई में परिवर्तित हो जाते हैं, जिससे उस पर लक्षित सभी हमले अवरुद्ध हो जाते हैं। इसने यह अनुभूति दी कि भले ही आसमान टूट जाए, यह सूक्ष्म खाई अब भी अगम्य होगी। जब सातवीं तलवार उसमें फटी तो अंतरिक्ष हिंसक रूप से कांपने लगा और खंदक के छंटते ही दरारें दिखाई देने लगीं। लेकिन आदित्य इत्मीनान से वहीं खड़ा रहा और उसके हाथ उसकी पीठ के पीछे बंधे रहे, उसकी निगाह शांति से नियॉन पर टिकी रही जो उसके सामने था। आपके पास जो थोड़ी सी ताकत थी, उसके साथ मुझे बस एक अजय रक्षा की स्थिति हासिल करने के लिए रनों को नियंत्रित करने और थोड़ा सा पैंतरेबाजी करने की ज़रूरत है। आप मुझे मारना चाहते हैं? कैसे? आदित्य बोला, उसकी आवाज़ उछल रही थी, उनके चारों ओर का स्थान गूंज रहा था। नियॉन और अन्य लोगों ने आदित्य को घूरते हुए अपने भाव कठोर महसूस किए। उनके सामने यह आदमी वास्तव में हमले और बचाव के लिए प्राचीन घंटियों द्वारा विकीर्ण शिलालेखों को नियंत्रित कर सकता था। क्या दैवीय शिलालेखों में उनकी सिद्धि वास्तव में इतनी ऊँची थी? आप मानते थे कि जब तक आप एक प्रमुख शक्ति में शामिल हो जाते हैं, तब तक आप सर्वोच्च स्वर्ग में ऊँचे स्थान पर रहेंगे। हालाँकि आप सभी आम भीड़ की तुलना में ऊँची उड़ान भर सकते हैं, लेकिन आप कौवे और गौरैया के अलावा कुछ नहीं हैं, केवल अपनी तुलना करने की हिम्मत कर रहे हैं, जो कम उड़ते हैं। फिर भी आप एक चट्टान की महत्वाकांक्षाओं को कैसे जानेंगे, आदित्य ठंडेपन से बोला। उसके आसपास के असीम धाविका शिलालेख झिलमिला उठे, आदित्य उनके भीतर डूब गए और बस वहीं खड़े होकर उन्हें देखते रहे। अभी उसकी आभा युद्ध की एक दिव्यता से मिलती जुलती थी, जब उसने कहा, मेरा समय बर्बाद मत करो, बस एक साथ मेरे पास आओ। रुनिक शिलालेख और दैवीय शिलालेख एक ही चीज़ थे, केवल अलग अलग नाम दिए गए थे। The heavenly talisman treasure tome ने कहा कि दौड़ सभी ऊर्जा का मूल स्रोत है और स्वर्गीय कानूनों के लिए ट्रिगर है। आदित्य ने पहले भी कीमती मकबरे का उल्लेख किया था और मूल रूप से शिलालेखों में उनकी उपलब्धियाँ पहले से ही बहुत उच्च स्तर पर थीं। यही कारण था कि वे इन रनिक शिलालेखों की शक्ति को आसानी से मदद करने के लिए स्वर्गीय कानून के प्रभाव को ट्रिगर करने के लिए उधार दे सकते थे। हमला और बचाव। इसके अलावा पहले आदित्य ने नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के साथ पहले से ही एक संबंध बना लिया था, इसलिए वह घंटी की शक्ति को भी उधार लेने में सक्षम था। नौ अमरता की घंटी के सामने यह उनका युद्ध का मैदान था, इसलिए वह दूसरों से युद्ध करने से क्यों डरेगा? भले ही उन सभी ने एक ही समय पर हमला किया हो, लेकिन आदित्य में उन सभी को आसानी से हराने का आत्मविश्वास था। आदित्य का अहंकार उसके अपार आत्मविश्वास के कारण स्थापित हो गया था। जब उनकी नज़र उन पर पड़ी तो विरोधी प्रतिभाओं के चेहरे देखने में बेहद भद्दे थे, क्योंकि उनकी आँखों में हत्या का इरादा और भी तेज हो गया था। उन्होंने शुरू में सोचा था कि वे पहले से ही काफी अहंकारी थे, फिर भी उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि उनसे भी अधिक निर्लज्ज एक और व्यक्ति होगा। यह युवक भोज के समय साधारण और पीछे हटता हुआ दिखाई दे रहा था, अब अपने तेज का प्रदर्शन कर रहा था, अपने अहंकार से फूट रहा था। वे उसका वर्णन करने के लिए केवल स्वर्ग और पृथ्वी की विशालता को न जानने वाले वाक्यांश का उपयोग कर सकते हैं।
आदित्य ने कहा कि वे कौवे और गौरैया थे, केवल अपनी तुलना उन लोगों से करने की हिम्मत कर रहे थे जो कम उड़ते थे। जबकि वह खुद एक ऐसा प्राणी था जिसकी महत्वाकांक्षा सबसे ऊँचे आसमान में उड़ने की थी। दोनों संस्थाओं की तुलना बिल्कुल नहीं की जा सकती थी। इतना ही नहीं, उन्हें एक साथ आने के लिए भी कहा। वे किस प्रकार के पात्र थे? वे सभी क्लाउड प्रीफेक्चर की सबसे मज़बूत प्रमुख शक्तियों के शिष्य थे। लोगों ने उन्हें संभ्रांत कहा, जैसा कि अभी तक स्वर्ग चुना गया है, वे वास्तव में किसी के द्वारा तिरस्कृत किए जा रहे थे। हालाँकि आदित्य के पास अपने उत्कृष्ट अंक भी थे। उसने साबित किया कि वह रनिक शिलालेखों की शक्ति उधार ले सकता है और नियॉन के साथ तलवारों के वध हमले के खिलाफ बचाव कर सकता है। उनकी ताकत को वास्तव में बहुत बुरा नहीं माना जा सकता है। आपको मर जाना चाहिए, नियॉन के हाव भाव पहले की तरह ठंडे और अहंकारी थे। उसने आदित्य से परेशान नहीं किया, बल्कि उसके जागने पर कमल खिलते ही आगे बढ़ गया। आकाश में तारामंडल के विस्तार के रूप में सूक्ष्म प्रकाश चमक उठा। उसके पीछे सात भयानक तीक्ष्ण तलवारें दिखाई दी, जो बाहर की ओर उड़ रही थीं। इस समय असीम तलवार ची की बाढ़ उसके आसपास के क्षेत्र में फैल गई, जिसमें उसका वध करने का इरादा था। आदित्य ने अपना सिर उठाया और अपने हाथों को लहराया। उसकी आँखों में एक ठंडा उपहास भरा हुआ था। असीमित रनिक लाइट को एक साथ एकत्रित होने में केवल एक पल लगा। तलवार क्यूई की एक नदी में परिवर्तित हो गई जो अपने प्रतिद्वंद्वी की ओर तेज़ी से बढ़ी। मरो मरो नियन चिल्लाया, उसकी हत्या का इरादा बढ़ गया। उसका नक्षत्र सात गुणा सात, उनतालीस तलवारों के कुल सेट में बदल गया। जैसे ही वे विस्फोटक रूप से आगे बढ़े, अतुलनीय रूप से देदीप्यमान, अंधा कर देने वाली रोशनी की धाराएँ चमक उठीं। हम्मा आदित्य ने ठंडेपन से कहा, तलवार की क्यूई नदी चारों ओर घूमती है, सर्वनाश की धाराएँ बनती हैं, जैसे सीटी की आवाज़ गूंजती है, सीधे भारी शक्ति के साथ आगे बढ़ती है। हर जगह जो धाराएँ बह रही थीं, वे सभी विनाश की पट्टी से चिन्हित थीं। तलवार क्यूई नदी नियॉन के नक्षत्र से टकराई, अनायास ही उसे दबा दिया। भीड़ ने केवल तलवार क्यूई नदी को नियॉन के तारामंडल को जलमग्न करते हुए सब कुछ निगलते हुए देखा। जैसे ही उसका चेहरा फीका पड़ गया, नियन कांपने लगा, उसका पूरा शरीर हिंसक रूप से ऐंठने लगा। सात तलवार संप्रदाय के अन्य विशेषज्ञ स्थिति में कुछ गलत देखकर बाहर निकल आए। हालाँकि बहुत देर हो चुकी थी। आदित्य ने अपना हाथ उठाया और नियॉन पर हथेली से वार करते हुए बाहर की ओर विस्फोट किया। इसके कारण उसे हवा में फेंक दिया गया, वज्रपात के साथ ज़मीन में धंस गया, क्योंकि उसने खून बहाया। रनिक शिलालेखों के प्रति उनकी समझ वास्तव में इतनी मज़बूत है, जूरियस और बाकी लोगों ने आदित्य को देखा। अब जाकर उन्हें पता चला कि इस युवक से निपटना इतना आसान नहीं था। हालाँकि उनकी तुलना में नियॉन की ताकत कमज़ोर थी, लेकिन वह उतनी कमज़ोर नहीं थी। लेकिन आदित्य ने नियॉन को बिना ज़्यादा ताकत बर्बाद किए ही हरा दिया था। वह केवल रनों से उधार ली गई शक्ति पर निर्भर था, इसे बेहद आराम से हासिल किया। यह केवल इस तथ्य से समझाया जा सकता है कि दिव्य शिलालेखों में आदित्य की उपलब्धि असाधारण रूप से उच्च थी। वह रनिक शिलालेखों से शक्ति उधार लेने और उसे अपनी ताकत में बदलने में सक्षम था। तो आपका अहंकार युद्ध के लिए शक्ति के एक बाहरी स्रोत को उधार लेने से उपजा है। यदि यह अकेले आपकी व्यक्तिगत ताकत पर आधारित है तो मैं अकेले ही आपको एक उंगली से सपाट कर सकता हूँ, अपनी हथेली को फड़फड़ाने की आसानी से आपको मार सकता हूँ।
आपकी हिम्मत कैसे हुई कि आप खुद को बुला सकें? एक रॉक के रूप में जूरियस ने एक भयानक लड़ाई का इरादा विकीर्ण किया, लेकिन उनके शब्दों को सुनकर आदित्य ज़ोर से हंसे और उन्होंने जूरियस पर अपनी उंगली उठाई, एक स्वर्ग युद्ध के स्वर्ग अमर मनोर से चुना गया। ऐसे बेशर्म शब्द वास्तव में आपके मुँह से निकले थे। सातवें से आठवें स्तर के आरोही का एक समूह सौदा करने के लिए समूह बना रहा था मेरे साथ हैं और आप चाहते हैं कि मैं तीसरे स्तर का आरोही आपसे सीधे लड़ूं। क्या आप अभी भी अपने संप्रदाय की प्रतिष्ठा के बारे में परवाह करते हैं? मुझे अपनी साधना का आधार आपसे अधिक होने की आवश्यकता नहीं है। जब तक हम हैं उसी स्तर पर मैं तुम्हें एक उंगली से कुचल सकता हूँ। उनके शब्द वास्तव में बेशर्म हैं। बगल में बैठा भूत कृपाण मुयान हंसा, उसके चेहरे पर तिरस्कार की मुस्कान छा गई। हम लड़े या न लड़े, स्वघोषित प्रतिभाओं का एक समूह, अगर आप में से किसी ने हिम्मत नहीं की तो बस भाड़ में जाओ। अब से आप में से किसी को भी इस नौ अमरता की घंटी के पास जाने की अनुमति नहीं है। जो कोई भी पास आने की हिम्मत करेगा वह होगा नष्ट कर दिया। इसलिए जहाँ तक आप मेरे लिए कर सकते हैं, चिल्लाएँ। आदित्य ने प्रमुख शक्तियों के सभी प्रतिभावानों की ओर उंगली उठाई। देखते ही देखते आसपास के दर्शकों का दिल दहल उठा। वास्तव में यह आदमी कौन था? उसके अहंकार की कोई सीमा नहीं थी। उसने इन प्रतिभाओं को अपनी आँखों में भी नहीं डाला। गड़गड़ाहट। जूरियस की लड़ाई का इरादा आसमान में उठ गया। उसके पास इस तरह के उकसावे को स्वीकार करने का कोई तरीका नहीं था। क्रोध की एक गर्जना के साथ वह अपनी हथेलियों से फट गया जैसे कि एक भयानक क्रूर राक्षस आदित्य के सामने प्रकट हुआ। यह भयानक आभा इस क्षेत्र में सब कुछ भर रही है। आदित्य ऐसा था मानो बहुत पहले से तैयार था। रूनिक लाइट के रूप में उसकी हथेलियाँ डगमगाने लगीं। उसके चारों ओर दसियों हजार शिलालेख परिचालित थे, जिससे उसका शरीर क्रिस्टल की तरह पारदर्शी हो गया, जिससे एक आलीशान आभा निकल गई जहाँ देवता भी उल्लंघन करने से डरेंगे। भयावह आभा पूरी ताकत के साथ उस पर पटक दी, केवल यह सुनने के लिए कि उसके चारों ओर घूमने वाले शिलालेखों की कुछ धाराएँ टूट रही थीं, क्योंकि वे जिस कवच में तब्दील हो गए थे वह क्षतिग्रस्त हो गया था। बूम! उसी समय जूरियस ने अपने आभामंडल पर हमला किया। वह भी आगे बढ़ा। अपने हाथों को मुट्ठी में बांधकर उसने उन्हें बाहर पटक दिया जैसे दस हजार जानवरों की दहाड़ हवा में भर गई, जिससे आसमान अपना रंग खो बैठा। हवा में विशाल शरीर आकार वाले दानव अमर योद्धाओं के समान सर्वोच्च राक्षसी जानवर दिखाई दिए, क्योंकि वे सभी आदित्य की ओर बढ़े हुए खुले पंजे के साथ उसे पूरा भक्षण करना चाहते थे। और इसी क्षण अन्य विशेषज्ञ भी जूरियस के पास खड़े होकर बाहर निकल आए। उनका आभामंडल सामूहिक रूप से फूट पड़ा, आदित्य पर हावी हो गया। वास्तव में जियांगलिंग किंग मैनर के पेई जियो ने भी अभिनय किया था। यह ऐसा था जैसे वे एक पल में आदित्य को नष्ट करना चाहते थे। वे देखना चाहते थे कि कैसे वह युद्ध के लिए रनिक शिलालेखों की शक्ति उधार लेना जारी रख सकता है। आदित्य की आँखें तलवारों की तरह थीं, जो भीड़ को चीरते हुए उनके दिलों में छेद कर रही थीं। उनकी इच्छा के इरादे से नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के साथ संबंध फिर से सामने आया। मरना। गुस्से की आवाज निकली। उनके विरोधियों के पास हमला करने का समय भी नहीं था, क्योंकि प्राचीन घंटियों की झंकार हवा में गूंज रही थी। बोओएम सभी के मन हिंसक रूप से हिल गए। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स की झंकार में एक भयानक जादुई शक्ति थी और सीधे उनके दिमाग में जोर से गूंज रही थी। मैंने आप सभी को स्कैन करने के लिए कहा था।
आदित्य दहाड़ा। तुरंत आकाश को उसकी तारों से भरी हथेलियों से धुंधला कर दिया गया, क्योंकि सभी प्रकाश अवरुद्ध हो गए थे। बूम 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 घंटियों की झंकार ने लोगों की आत्माओं को चकनाचूर करने के लिए पर्याप्त शक्ति के साथ आकाश और पृथ्वी को हिला दिया। ताड़ के निशान जिस लय से फूटते हैं, वह घंटी की झंकार के साथ मिलकर प्रतीत होती है। दयनीय विशाल भयानक जानवरों को जबरन मौत के घाट उतार दिया गया था और ज्यूरियस के पास आगे बढ़ने का कोई रास्ता नहीं था। उन्हें इतना झटका लगा कि उनका पूरा शरीर कांप रहा था। ताड़ के निशान को अपनी ओर फटते हुए देखकर उसने तुरंत एक भयानक दिव्य अस्त्र निकाला और उस ताड़ के प्रहार को रोकते हुए अपनी पूरी शक्ति उसमें झोंक दी। बूम ज्यूरियस को संघर्ष के प्रभाव से दस हजार मीटर पीछे धकेलने के कारण गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट हुई। अन्य विशेषज्ञ सभी आदित्य के हमले का बचाव कर रहे थे। उन सभी ने अपने दिव्य अस्त्र शस्त्र निकाल लिए, फिर भी उनके मन में घंटियों की झंकार अनवरत गूंजती रही। उनके पास ऐसी परिस्थितियों में लड़ने का कोई रास्ता नहीं था और वे केवल अपना बचाव करने की पूरी कोशिश कर सकते थे। आदित्य बाहर निकल आया और उसका यह कदम ऐसा था जैसे वह अपने विरोधियों के ठीक बीच में आ गिरा हो। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की ताकत के साथ मिलकर एक अतुलनीय भारी दबाव वातावरण में व्याप्त हो गया। ऐसा लगा मानो आदित्य प्राचीन घंटे की इच्छा का प्रतिनिधि है। उसकी हथेलियों से इशारा करते हुए दर्शकों ने महसूस किया कि जैसे जैसे झंकार की मात्रा और भी तेज होती गई, उनके दिल भींचते गए। पेजियो और अन्य सभी के मुंह से खून के निशान निकलते ही राख हो गए। वे नाइन इमॉर्टेलिटी बेल से बहुत दूर और स्वाभाविक रूप से आदित्य से भी दूर एक स्थान पर विस्फोटक रूप से पीछे हटने के लिए अपने खजाने की ताकत उधार ले सकते थे। नियॉन जो मूल रूप से घायल थी, जमीन से उठ खड़ी हुई, लेकिन जल्द ही वह अपनी चोटों को दबाने में नाकाम रही और कई मुंह खून निकल आया। उसके चेहरे पर रंग का कोई निशान नहीं देखा जा सकता था। वह इस क्षेत्र से भागने के लिए संघर्ष कर रही थी। पहले वह इतनी ठंडी और इतनी घमंडी थी, अब ऐसी दयनीय दृष्टि थी। क्या तुम सब अभी तक चिल्ला नहीं रहे हो? जैसे ही उसने एक और कदम आगे बढ़ाया, आदित्य की आवाज तेज हो गई। ठीक उसी क्षण सभी विशेषज्ञ पीछे की ओर उड़ गए, उनकी हरकतें बंदूक की आवाज से घबराए पक्षियों के झुंड जैसी लग रही थीं। उस कदम के बाद आदित्य रुक गया और वहीं खड़ा हो गया। अपने विरोधियों को भागते हुए देखते हुए उनकी आंखों में एक भारी उपहास भरा हुआ था। उनके चेहरे पर उनके लिए तिरस्कार और भी गहरा गया। उन विशेषज्ञों ने अपने बाएं और दाएं देखा केवल यह देखने के लिए कि हर कोई उन्हें घूर रहा है। हर दर्शक के चेहरे पर ऐसी मुस्कान थी मानो वे जोकरों के झुंड को देख रहे हों। आज बड़ी बड़ी शक्तियों में से इन महापुरुषों ने आदित्य से इस हद तक भयभीत होकर अपने सारे मुंह एकदम फेंक दिए थे, यह सोचने के लिए कि वे सभी पहले इतने दबंग अंदाज में उसका पीछा और पीछा करते थे। क्या मजाक! सबकी निगाहों ने इन प्रतिभाओं को इतना लज्जित कर दिया कि वे अपना चेहरा तक नहीं दिखा पा रहे थे। क्रोध से सुलगती उनकी निगाहें आदित्य पर टिकी थीं, जो अभी भी प्राचीन घंटी के किनारे थे, क्योंकि उनकी हत्या का इरादा अधिकतम हो गया था। मात्र कचरे का ढेर, फिर भी तुम लोगों ने अहंकार के ऐसे शब्द बोलने की हिम्मत भी की। क्या क्षमता है तुम्हारे पास? आदित्य की निगाहें उन सब पर बरस पड़ी। दूसरों पर प्रभुता करने के लिए अपने संप्रदायों द्वारा स्थापित शक्ति को उधार लेकर आपने अपने वरिष्ठों की प्रतिष्ठा को पूरी तरह से त्याग दिया है।
यदि मैं आप सभी होते तो मैं उस संप्रदाय को शर्मिंदा करने के बजाय आत्महत्या कर लेता, जिसका मैं था। बंद करना, ज्यूरियस पागलपन में दहाड़ा। आदित्य की आँखें घूम गईं, सीधे उसे घूर रहे थे। उसकी आँखें तलवारों की तरह तेज थीं, मानो वह ज्यूरियस को भेदने में सक्षम हो। एक पल बाद आदित्य, जो रोशनी से झिलमिला रहा था, कदम दर कदम चलकर ज्यूरियस की ओर बढ़ रहा था। प्रारंभ में ज्यूरियस अपनी ज़मीन पर खड़ा था। लेकिन जैसे जैसे आदित्य और करीब आते गए, ज्यूरियस का चेहरा आखिरकार बदल गया। बहुत अहंकारी मत बनो, या मृत्यु तुम्हारे लिए एकमात्र रास्ता होगी, ज्यूरियस ने धमकी दी। आदित्य ने जवाब देने की जहमत नहीं उठाई, वह आगे की ओर चलता रहा क्योंकि ज्यूरियस नपुंसक गुस्से से चिल्लाया और मुड़ने से पहले विस्फोटक गति से भाग गया। उसने आदित्य को अपने पास आने देने की हिम्मत नहीं की। जब उन्होंने आदित्य की निगाहों को अपनी ओर आते देखा तो अन्य सभी विशेषज्ञ पीछे हट गए। उनमें से किसी ने भी उसकी निगाह से मेल खाने की हिम्मत नहीं की और ऐसा लग रहा था जैसे वे प्लेग से बच रहे हों। आदित्य का सामना करने पर वे सभी आतंक से भर गए। कितने उदास हैं, इन लोगों को घूरते हुए आदित्य के होठों पर तिरस्कार की मुस्कान आ गई। भाड़ में जाओ, दूर भगाओ। मैंने पहले ही कहा है कि आप सभी को इस स्थान के पास जाने की अनुमति नहीं है। यदि आप में से कोई भी मेरे शब्दों का परीक्षण करने की हिम्मत करता है तो मैं कोई दया नहीं दिखाऊँगा और आने वाले किसी भी व्यक्ति को मार डालूँगा। आदित्य उस असीम धाविका प्रकाश में डूबे हुए थे, जिसमें उनके शरीर को ढकने वाले एक कवच के शिलालेख थे। वह दुनिया में एक अद्वितीय आभा बिखेरने के लिए वहाँ खड़ा था और उसके द्वारा कहे गए प्रत्येक शब्द में उसके विरोधियों के दिलों को कांपने की शक्ति थी। इस समय इस साधारण दिखने वाले युवक ने अपनी चमक का प्रदर्शन किया और मेघ प्रांत की विभिन्न प्रमुख शक्तियों की प्रतिभाओं की तुलना में और भी अधिक चमकदार था। यह ऐसा था जैसे सभी में से वह यहाँ एकमात्र मुख्य नायक है। उसने दूसरों को चिल्लाने की आज्ञा दी, उन्हें नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के पास कहीं भी रहने की अनुमति नहीं है, या वह उन्हें बिना किसी दया के मार डालेगा। ऐसा दबंग रवैया, यहाँ तक कि जियांगलिंग किंग ने भी ऐसा करने की हिम्मत नहीं की। लेकिन इस तीसरे स्तर के लग्न ने ठीक ऐसा ही किया है। इसके अलावा, उन्होंने प्रमुख शक्तियों के सभी विशेषज्ञों को जवाब देने के लिए कोई रास्ता नहीं होने के कारण राख कर दिया। ऐसी करारी हार, इतने भारी दमन से वे खंडन करना भी चाहें तो उनके पास कहने को कुछ नहीं था। यह तुम ही हो जिसने जुआन झू को मारा, इस समय किसी ने कहा। पर्पल फ्लेम संप्रदाय की महिला ने आदित्य को देखा। इस समय वह अंत में सुनिश्चित हो सकती थी कि जुआन झू को आदित्य के अलावा किसी ने नहीं मारा था। यह वह घंटी थी जिसने उसके साथी को इतना झटका दिया कि वह मर गया। वह घंटी की झंकार तब आपके कारण हुई थी। आपने घंटी की शक्ति का उपयोग जुआन झू पर घात लगाने और उसकी हत्या करने के लिए किया था। उस महिला की आँखों में मानो आग उगल रही हो, आदित्य को कठोर दृष्टि से देख रही हो। हालाँकि आदित्य ने केवल देखा। तेज से भरी वे भावहीन आँखें उस पर झपटी। केवल एक पल में उसने अपने शरीर को कांपते हुए महसूस किया, उसकी आत्मा की गहराइयों में पैदा हुई ठंडक से। वह कौन है? क्या मुझे उसे मारने के लिए घात लगाने की भी आवश्यकता है?
ये तथाकथित जीनियस एक भी वार के लिए खड़े नहीं हो सकते। आपके पर्पल फ्लेम संप्रदाय का जुआन जू उनसे भी कमज़ोर है, वह था सिर्फ़ एक चींटी। फिर भी सात तलवार संप्रदाय से उन लोगों का मज़ाक उड़ाने के लिए उन्होंने इस स्थान से सभी को निकालने के लिए खुद को भी लिया। कितना हास्यास्पद है, वह मेरी एक नज़र से मर गया। पूर्ण और पूरी तरह से कचरा। आदित्य का चेहरा शांत था, वह अभी भी अपने हाथों को अपनी पीठ के पीछे बांधे खड़ा था और पर्पल फ्लेम संप्रदाय की महिला को घूर रहा था। शुरुआत में मेरा आपके साथ परेशानी करने का कोई इरादा नहीं था। लेकिन अब आपने फिर भी वहाँ खड़े होने और अंतिम परेशान करने की हिम्मत की। क्या आप मरना चाहते हैं? जैसे ही डाई शब्द की ध्वनि निकली, मादा का पूरा शरीर हिंसक रूप से कांपने लगा। आदित्य की आँखों में ऐसा तेज था जो सब कुछ भेद सकता था। उसका शरीर काँप रहा था, उसके होंठ काँप रहे थे, लेकिन वह एक आवाज़ नहीं निकाल पा रही थी, एक भी शब्द बोलने की हिम्मत नहीं कर रही थी। सब तुरंत समझ गए कि इस लड़की के दिल में पहले ही डर बैठ चुका है। आदित्य के ज़ोर से वह इतनी डर गई कि कुछ कहने की हिम्मत ही नहीं हुई। आदित्य का प्रभुत्व अद्वितीय था। यहाँ तक कि मेघ प्रांत की शिखर स्तरीय प्रमुख शक्तियों के शिष्यों के सामने भी उसने उन्हें अपनी आँखों में बिल्कुल नहीं डाला। उसने वही किया जो उसने कहा था कि वह करेगा। किसी को कोई संदेह नहीं था कि अगर वे उसे बहुत दूर धकेलते हैं तो वह वास्तव में उन्हें मार डालेगा। पर्पल फ्लेम संप्रदाय के लिए यह केवल जियांगलिंग देश का एक संप्रदाय था और उसने पहले ही इसमें से एक व्यक्ति को मार डाला था। अगर वह एक और हत्या करता तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए यह स्वाभाविक ही है कि महिला उससे विरोध करने की हिम्मत नहीं करेगी। यदि नहीं तो यदि युवक वास्तव में क्रोधित होता तो वह निश्चित रूप से मर जाती। तो वे घंटी की झंकार जो चेरोन की तुलना में अधिक ज़ोर से गूंजती थी, वह उसके अलावा और कोई नहीं था। वहीं कुछ दर्शक कमेंट कर रहे थे, आदित्य की आँखों में आश्चर्य देख रहे थे। यह युवक असाधारण था, लेकिन उसने पहले लो प्रोफ़ाइल होना चुना। किसने सोचा होगा कि प्रमुख शक्तियों के सभी शिष्य उसे हे दृष्टि से देखते थे और यहाँ तक कि उसे मार डालना चाहते थे। तभी इस युवक ने अपनी असली ताकत का खुलासा किया। वास्तव में शक्तिशाली शुरू में कुछ ऐसे थे जिन्होंने अनुमान लगाया था कि यह नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की हथियार भावना प्रकट हो रही थी, फिर भी किसी को उम्मीद नहीं थी कि यह उसके कारण हुआ है। कितना मज़बूत है, उसने चेरोन को भी पार कर लिया है और प्रमुख शक्तियों से अन्य शिष्यों में से कोई भी हासिल नहीं किया है। पूरा कर सकता था। उन प्रतिभाओं ने उसे नीचे देखा, लेकिन वे नहीं जानते थे कि वह, जो केवल एक तीसरे स्तर का आरोही है, पहले से ही उन चीज़ों को पूरा कर सकता है जिन्हें करने का उन्होंने सपना भी नहीं देखा था। यह विशेष रूप से जियांग कबीले की प्रतिभा के लिए ऐसा है, जियांग यांग। वह एक पवित्र भूमि से आया था जो शस्त्र निर्माण और दिव्य शिलालेखों में विशिष्ट था और उन क्षेत्रों में उसकी उपलब्धियाँ स्वाभाविक रूप से बहुत अधिक थीं। लेकिन यह जियांग यान नौ अमरता की घंटी को भी गूंजने का कारण नहीं बना सका, वह केवल बना सकता था यह अधिक से अधिक धीरे से झंकारता है।
उसके और युवक के बीच असमानता बहुत बड़ी थी। भीड़ में शामिल लोग आपस में कानाफूसी कर रहे थे। हालाँकि यहाँ के विशेषज्ञों की सुनने की क्षमता अत्यंत तीक्ष्ण थी, वे बातचीत को स्वाभाविक रूप से सुन सकते थे। जियांग यान राख हो गया, फिर भी उसके पास कहने के लिए कुछ नहीं था। उसके पीछे वालों ने ठंडेपन से अपनी आँखें उस दिशा की ओर घुमाई, जहाँ से बातचीत शुरू हुई थी, उनकी आँखें तलवार की तरह तेज थीं। कितना शर्मनाक है, दूसरी शक्तियों के विशेषज्ञ अभी भी थोड़े बेहतर थे। यह जियांग यान क्लाउड प्रीफेक्चर की चोटी स्तरीय प्रमुख शक्ति से चुना गया एक स्वर्ग था जो हथियार बनाने पर केंद्रित था। बहुत पहले नहीं, वह अभी भी शिखर पर बुलंद खड़ा था, वह जियांग चाओ का वंशज था, जो प्राचीन काल से एक देवता जैसा हथियार बनाने वाला था। लेकिन अब वह वंडरगेट इमोर्टल मैनर के चेरोन से भी हीन साबित हुआ, एक अनजान बव्वा की तो बात ही छोड़ दें जिसका खेती का आधार उससे भी कम है। यह सोचने के लिए कि इससे पहले उसने अभी भी युवक को तिरस्कार में रखा था। कितना पूर्ण अपमान है। यह तो बस मुँह चिढ़ाने जैसा था। जियांग यान ने पहले से ही कई निगाहों को महसूस कर लिया था, जिससे उसके चेहरे पर जलन महसूस हो रही थी जो बेहद असहनीय थी। तुम्हें पता था कि यह वह बहुत पहले था, म्यू यान जो चेरोन के साथ खड़ा था, उसने मुड़कर पूछा। वह इससे पहले मैंने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि जिस व्यक्ति ने नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स को गुंजायमान किया, वह भाई तियानवेन था। ज़ाहिर है, भाई तियानवेन उपलब्धियों के मामले में मुझसे अधिक मज़बूत हैं। पहले की लड़ाई से वह न केवल थोड़ा मज़बूत था, बल्कि उसके और मेरे बीच काफ़ी दूरी है। चेरोन ने यह कहते हुए बुरा नहीं माना कि वह बिल्कुल कमज़ोर था। इससे पहले वह दोस्त के तौर पर अपनी जान पहचान बनाना चाहते हैं और आदित्य के सामने अपनी मंशा साफ़ कर चुके हैं। हाँ हाँ तुम इस पहलू में इतना कुछ नहीं खोगी। कम से कम तुम जियांग यान से बहुत मज़बूत हो, मुयान हंसा। उसने अपनी आवाज़ की मात्रा कम करने की परवाह नहीं की। उसके शब्दों के कारण जियांग यान और उसके कबीले के विशेषज्ञों के दिल में एक जलती हुई शर्म महसूस हुई। जियांग यान इस समय चेरोन ने जानबूझकर अपनी निगाहें घुमाई, उसका चेहरा कटाक्ष के संकेत से भर गया। उन्होंने उदासीनता से जारी रखा। कुछ समय पहले जियांग यान ने भाई तियानवेन को भी अपमानित किया था, लेकिन बाद में यह वास्तव में हास्यास्पद है। वह केवल अपमान सह रहा है। चेरोन तुम नरक बंद करो, जियांग यान दहाड़ा। वह पहले ही बहुत अपमानित हो चुका था, लेकिन चेरोन का उसे बख्शने का कोई इरादा नहीं था। क्यों? आपने ऐसा किया, लेकिन नहीं चाहते थे कि कोई इसके बारे में बात करे। पहले आप बहुत निर्लज्ज नहीं थे। क्या आप मेघ प्रांत की एक पवित्र भूमि से चुने गए स्वर्ग नहीं हैं, जो हथियार बनाने में माहिर हैं? क्या आपने यह नहीं कहा कि तुम दोनों अलग अलग तबकों के होने के कारण तुमसे बात करने के काबिल ही नहीं थे, और यह भी जोड़ा कि इस वजह से मर जाना चाहिए? लेकिन अभी भाई आदित्य वहीं खड़ा है, और तुम्हारी बाहर निकलने की हिम्मत भी नहीं है। अगर मैं तुम थे, मैं तुरंत अपने कबीले में बंद दरवाजे के एकांत में प्रवेश करने के लिए वापस आ जाऊँगा। अगर मैं एक सफलता नहीं बना सकता तो मैं अपने कबीले के बाहर एक भी कदम नहीं उठाऊँगा। ऐसा न हो कि मुझे दूसरों का उपहास करना पड़े। चेरोन ने अपनी बाहों को अपनी छाती के सामने मोड़ लिया और निर्दयता से उसका मज़ाक उड़ाया, जिससे जियांग यान इतना क्रोधित हो गया कि उसका शरीर कांपने लगा। बस बस चले जाओ। तुम सब लोग बस अपमान के निशाने पर हो, अगर तुम बने रहे, मुयान ठंडेपन से बोली।
जूरियस ने अपने दिल में एक तीव्र अनिच्छा महसूस की। उन्होंने आदित्य की ओर देखा और बोले, आपने हमारे साथ समान रूप से खड़े होने में सक्षम होने के लिए नौ अमरता की शक्ति उधार ली थी। लेकिन आखिरकार बाहरी शक्ति अभी भी बाहरी शक्ति है। जब तक आप यहाँ हमेशा के लिए नहीं रहेंगे, तब तक आपका जीवन निश्चित रूप से मेरा होगा, लेना। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ गई, जूरियस मुड़ गया और चला गया। नौ अमरता की घंटियाँ एक आत्मा को प्रकट करती हैं, ड्रिफ्टस्नो सिटी में एकत्रित बादल और हवा, आप अभी भी बहुत कोमल हैं, शू लुयाओ ने विदा होते समय धीमी आवाज़ में टिप्पणी की। नियॉन को सबसे ज़्यादा चोट लगी थी, उसकी टकट की तेज तलवारों की तरह थी जैसे वह आदित्य को देखती थी, उसके दिल में नाराज़गी थी। जियांग यान, पेइजियो और अन्य लोग भी चले गए, लेकिन उन्होंने ऐसा अपने दिल में नफरत के साथ किया। पलक झपकते ही सभी लोग विदा हो गए क्योंकि माहौल में फिर से सन्नाटा छा गया। दर्शकों ने अब आदित्य को अलग तरह से देखा। इस आदमी ने नौ अमृत घंटियों के साथ एक सहज संबंध बना लिया था और उसके द्वारा उत्पादित घंटियों की मात्रा चेरोन से भी तेज थी। उन्होंने सोचा कि क्या वह वही होगा जिसने प्राचीन घंटियों के पीछे के रहस्य को उजागर किया होगा। भाई तियानवेन, कमाल, चेरॉन और म्यू यान आगे बढ़े जैसे ही चेरोन ने अंगूठा ऊपर किया, उसकी आँखें प्रभाव से भर गईं। रनिक शिलालेखों को नियंत्रित करने और पैंतरेबाजी करने में सक्षम होने के लिए, लेकिन एक विचार प्राप्ति के इस स्तर ने चेरोन को अवाक छोड़ दिया, वह बहुत हीन था। आदित्य की उपलब्धि उससे कम से कम पांच साल आगे थी और यह संदेहास्पद था कि वह पांच या दस साल बिताने के बाद भी पकड़ पाएगा। सचमुच कमाल है, लेकिन तुमने आज बहुतों को नाराज किया है, मुयान ने कहा। मेरे पास कोई विकल्प नहीं था, आप लोगों ने भोज में उनके व्यवहार को देखा। ये लोग, अगर मैं उन्हें नाराज नहीं करना चाहता तो यह तब तक असंभव होगा जब तक कि मैं उन्हें अपनी जान नहीं दे देता, आदित्य ने जवाब दिया। हाँ हाँ, हालांकि यह कुछ भी बड़ा नहीं है। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की शक्ति के साथ आपको उनसे डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। और जहां तक इन प्रतिभाओं का सवाल है जो बाहर सेट बैक का सामना कर रहे हैं, मैं देखना चाहता हूं कि वे अपने कुलों से मदद का अनुरोध कैसे करेंगे। और संप्रदाय, यदि उन्होंने ऐसा किया तो उनके कबीले और संप्रदाय के सदस्य निश्चित रूप से उनका हमेशा के लिए तिरस्कार करेंगे। आपको बस अधिक सावधान रहने की आवश्यकता है और यदि आप इस क्षेत्र को छोड़ देते हैं तो हमारे पक्ष में रहने का प्रयास करें, मुयान ने चेतावनी दी। समझ गया, मुझे यहाँ थोड़ी देर और रहने दो। मैं अन्य आठ स्थानों पर जाने से पहले इस घंटी को समझना चाहता हूँ, उन सभी के साथ संबंध बनाना चाहता हूँ, आदित्य मुस्कुराया। फिर हम आपके साथ चलते हैं। हालांकि आप अपनी सहायता के लिए घंटियों की शक्ति उधार ले सकते हैं, हम नहीं जानते कि वे आपसे निपटने के लिए और कौन से तरीके अपना सकते हैं। हालांकि चेरॉन आत्मविश्वासी और अहंकारी था, लेकिन वह समझ गया कि पछताने के बजाय हमेशा सुरक्षित रहना बेहतर होगा। आदित्य ने सिर हिलाया और चेरोन और मुयान के नेक इरादों को अस्वीकार करने की कोशिश नहीं की। ड्रिफ्टस्नो इनके शीर्ष पर भोज जारी रहा। बर्फ के टुकड़े नाच रहे थे, इससे ज्यादा खूबसूरत कुछ भी नहीं हो सकता था। वहां के लोग इत्मीनान से गपशप करते थे और हंसते थे, अपने शराब के प्याले उठाकर स्वादिष्ट व्यंजनों का आनंद लेते थे। केवल पेई यू, जो पेई तियानयुआन के पीछे बैठी थी, ने अपना सिर दुख में नीचे कर लिया था। यह उन साथियों के लौटने का समय है।
केवल तीसरे स्तर के आरोही को अनुशासित करने में वास्तव में इतना समय बर्बाद हुआ, उनमें से एक धीमी आवाज़ में बोला। पेई तियानयुआन मुस्कुराया, मुझे लगता है कि वे जल्द ही वापस आएँगे, उस छोटे लड़के को नहीं पता था कि उसके लिए क्या अच्छा है। वैसे भी चेरोन और मुयान के बाधा डालने से स्वाभाविक रूप से बाकी लोगों को अधिक समय लगेगा। ये सभी जूनियर्स एक दूसरे के खिलाफ लड़ना पसंद करते हैं। दरअसल, यह सिर्फ़ एक छोटी सी बात थी, ड्रिफ्टस्नो सिटी लॉर्ड ने अपना सिर हिलाया और हंसे। हालाँकि यह एक छोटी सी बात है, वह लड़का वास्तव में बहुत जिद्दी था, अपने वरिष्ठों को नहीं जानता था। इस तरह के चरित्र अक्सर अपनी उत्कृष्ट प्रतिभाओं के बावजूद जल्दी मर जाते हैं। Cloud tower tower lord Ji Kang लापरवाही से बोला, बेहद लापरवाह दिखाई दे रहा था जैसे कि आदित्य एक नगण्य अस्तित्व था जिसे किसी भी क्षण सूंघा जा सकता था। वास्तव में पेई तियानुआन ने सिर हिलाया। उसके पीछे बैठी पेई यू को इससे थोड़ा गुस्सा आया। उसने अपना सिर उठाया, उसकी अभिव्यक्ति भद्दी थी, लेकिन इस जगह उसके पास बोलने की कोई योग्यता नहीं थी। वे वापस आ रहे हैं, इस क्षण पेई तियानुआन ने अपनी निगाहें क्षितिज पर घुमाई। एक पल बाद में सीटी की आवाज़ें गूंज उठीं क्योंकि कई सिलहुट उड़ गए। ये कोई और नहीं बल्कि वे जीनियस थे, जो पहले आदित्य का शिकार करने के लिए भोज छोड़ चुके थे। महत इस समय पेई तियानुआन ने अपनी भौहें टेढ़ी कर ली, जैसे कि वह भ्रमित हो। कुछ गड़बड़ थी, इन लोगों के कपड़े फटे हुए थे और कुछ बेहद दयनीय अवस्था में थे। सात तलवार संप्रदाय से नियॉन के लिए उसकी आभा में बहुत उतार चढ़ाव हो रहा था, जैसे कि वह भारी रूप से घायल हो गई हो। क्या ऐसा हो सकता है कि चेरोन और म्यू यान इतने शक्तिशाली थे? उन दोनों ने इन सभी प्रतिभाओं को पीछे हटाने में कामयाबी हासिल की। भोज में शामिल सभी लोगों ने पाया कि कुछ अनपेक्षित घटित हुआ था। ये लौटती प्रतिभाएँ न केवल उनके प्रभामंडल में उतार चढ़ाव थे, बल्कि उनके हाव भाव भी बेहद भद्दे थे। उनके भीतर जियांग यान और नियॉन सबसे अधिक प्रभावित हुए। जियांग यान का चेहरा विकृत था, उसकी अभिव्यक्ति दस हज़ार साल पुराने बर्फ़ के टुकड़े की तरह ठंडी थी और ऐसा लग रहा था कि वह अब थोड़ी सी भी उकसावे पर गुस्से और हत्या के इरादे से भड़क उठेगा। नियॉन की अभिव्यक्ति जियांग यान से मिलती जुलती थी, ऐसा लग रहा था कि उसे किसी ने अपमानित किया है। उसकी सुंदर मुखाकृति भस्म रूप से धूमिल हो गई थी और जो लोग नहीं जानते थे कि क्या हुआ है, वे यह भी सोच सकते हैं कि चुना गया यह सुंदर और गौरवपूर्ण स्वर्ग किसी के द्वारा कलंकित था। क्या हुआ? सभी के हृदय जिज्ञासा से भर गए। क्या ऐसा हो सकता है कि वे उस युवक को मारने में विफल रहे, किसी ने अनुमान लगाया? हालाँकि इसकी संभावना बेहद कम थी। इतने सारे विशेषज्ञों के साथ वे एकमात्र तीसरे स्तर के लग्न को मारने में कैसे विफल हो सकते हैं? यहाँ तक कि चेरोन और मुयान की सहायता से इन सभी विशेषज्ञों की ताकत उन दोनों को प्रतिबंधित करने और युवक को सफलतापूर्वक मारने में सक्षम होनी चाहिए। उन्हें इस बात पर तनिक भी संदेह नहीं हुआ। और जब वे विचार ही कर रहे थे तो लौटने वाले भूमि की ओर उतरे। उनके चेहरे लज्जित थे और वे सभी टिप्पणी करने को तैयार नहीं लग रहे थे, सीधे अपनी पिछली सीटों पर लौट रहे थे। उन्होंने जियांगलिंग राजा पेई तियान्युन से बात करने की भी जहमत नहीं उठाई और इससे उपस्थित लोगों को यह एहसास हुआ कि वास्तव में कुछ गलत हुआ है।
पीजियो पेई तियानयुआन की नज़र पेई जियो पर पड़ी। आखिरकार ये सभी लोग प्रमुख शक्तियों के शिष्य थे। पेई तियानयुआन के लिए उन्हें बोलने के लिए मजबूर करना उचित नहीं था। पेई जियो स्वाभाविक रूप से जवाब मांगने का मुख्य लक्ष्य था, यह देखते हुए कि वह पेई कबीले का वंशज था। पेई जियो ने अपना सिर झुकाया और पेई तियानयुआन को घूर कर देखा, क्योंकि उसके चेहरे पर एक अजीब सा भाव था। अपना मुँह खोलते हुए उसने उसे फिर से बंद कर दिया, न जाने कैसे कहानी सुनाए। अगर उसने सच्चाई से चीज़ों की सूचना दी तो निस्संदेह कोयले को आग में झोंक दिया जाएगा और इन चुने हुए लोगों के चेहरे के भाव और भी भद्दे हो जाएँगे, लेकिन दूसरी ओर उसने पेई तियानयुआन से झूठ बोलने की हिम्मत नहीं की। मेरे राजा पेई शियाओ ने बोलने से पहले झुककर कहा, वह आदमी युद्ध के लिए रनिक शिलालेखों से शक्ति उधार ले सकता था। शिलालेखों से शक्ति उधार लें, पेई तियानयुआन की अभिव्यक्ति कठोर हो गई। हालाँकि पेई जियो ने केवल एक ही वाक्य कहा, लेकिन वह तुरंत इसके पीछे की कहानी को समझ गया। इसका मतलब यह था कि युवक ने सभी की कल्पनाओं को पार कर लिया था। इसलिए पेजियो एक कठिन स्थिति में था और उसके लिए बहुत अधिक कहना अच्छा नहीं था। तो क्या हुआ अगर वह युद्ध के लिए रनिक शिलालेखों की शक्ति उधार लेने में सक्षम था? सभी प्रतिभाओं की संयुक्त सेना के साथ जो गए थे, उसे मारना एक हथेली को फड़फड़ाने जितना आसान होना चाहिए, है ना? भीड़ में से कुछ जो बड़ी तस्वीर नहीं देख सके, आगे बढ़ गए और सीधे पूछा, जिससे नियॉन ने स्पीकर पर ठंडी नज़र डाली। उसके बाद उसने जवाब दिया, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके बारे में हम बात नहीं कर सकते। दिव्य शिलालेखों में उस लड़के की उपलब्धि बहुत अधिक है। हालाँकि उसकी युद्ध क्षमता बहुत अधिक नहीं थी, लेकिन वह बहुत चालाक है और हम सभी को उस स्थान पर ले गया जहाँ वह था नाइन इमॉर्टेलिटी बेल। उसके बाद उसने रक्षा और हमले के लिए इससे निकलने वाले असीम रनिक शिलालेखों को नियंत्रित करते हुए घंटी से शक्ति उधार ली। हमारे पास उसे मारने का कोई तरीका नहीं है। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, सब लोग चल पड़े। नियॉन के प्रभामंडल के उतार चढ़ाव से यह स्पष्ट था कि वह बुरी तरह घायल हो गई थी। साथ ही ऐसा लग रहा था कि वह एक नए वस्त्र में बदल गई है और अब यह सुनने के बाद भीड़ आखिरकार क्यों समझ गई। उसे मारने का कोई तरीका नहीं। अधिक संभावना है इन प्रतिभाओं को छड़ी के छोटे सिरे का सामना करना पड़ा है। यदि नहीं तो वे ऐसी दयनीय स्थिति में क्यों लौटेंगे? इससे चीज़ें तब और भी दिलचस्प हो गईं। ये सभी प्रतिभाएँ उच्च आत्माओं में अपने लक्ष्य का शिकार करने के लिए केवल पराजित होने के लिए वापस लौटती हैं, अपने कथित शिकार द्वारा दुर्व्यवहार किया जाता है। नियॉन ने इस मामले को छिपाने की कोशिश नहीं की, कई लोगों ने उसका मुकाबला देखा था और शायद इस मामले की खबर जल्द ही ड्रिफ्ट स्नो सिटी में तेज़ी से फैल जाएगी और भोज के बाकी प्रतिभागियों को जल्द ही इसका पता चल जाएगा। वह सभी को पहले भी बता सकती है और विकल्प की तुलना में यह इतना शर्मनाक नहीं होगा। मेरे राजा, चलो पीते हैं, एक व्यक्ति अचानक बोला, ठंडे वातावरण को बिखेरने की कोशिश कर रहा था। पेई तियानयुआन ने तुरंत मुस्कराते हुए जवाब दिया, आओ सब लोग पीते हैं।
आज एक खुशी का दिन है, कृपया अपना पूरा आनंद लें। भीड़ ने क्रमशः जियांगलिंग किंग को टोस्ट करते हुए अपने वाइन कप उठाए। हालाँकि चीज़ों को जीवंत करने का प्रयास किया गया, लेकिन माहौल पत्थर जैसा बना रहा। इन प्रतिभाओं का आनंद के लिए बिल्कुल भी मूड नहीं था। प्रस्थान करने से पहले वे केवल थोड़ी देर रुके थे। वे यहाँ केवल जियांगलिंग राजा का सामना करने आए थे, लेकिन अब यहाँ के माहौल ने उन्हें बहुत असहज कर दिया। बदला लेने का यह कर्ज उन्हें निश्चित रूप से वापस जाना होगा और उस बंदे को चुकाना होगा। दूसरी ओर पेई यू दूसरों की तुलना में ज़्यादा खुश महसूस कर रही थी, उसे उम्मीद नहीं थी कि आदित्य इतना शक्तिशाली होगा। स्वाभाविक रूप से उसने सही अनुमान लगाया था कि इन लोगों को आदित्य के हाथों नुकसान उठाना पड़ा। प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञों के एक के बाद एक चले जाने के तुरंत बाद भोज समाप्त हो गया। बहुत जल्दी कुछ ही लोग भोज में थे। Jiangling king Pei Tianyuan. Cloud towers के टावर लॉर्ड जी कांग और ड्रिफ्ट स्नो सिटी के सिटी लॉर्ड साथ ही साथ उनके अधीनस्थ। अभी पेई तियानुआन ने अपना शराब का प्याला उठाया और पेजियो की ओर मुड़ने से पहले अपनी शराब की चुस्की ली और पूछा, सब कुछ विस्तार से समझाओ। मम्मा पेजियो ने सिर हिलाया, जिसके बाद उसने वह सब कुछ फिर से उगल दिया जो पहले हो चुका था। कहानी पेई तियानुआन को कभी कभी उसकी भौहों पर चढ़ा देती थी और उसकी आँखों में तेज चमक आ जाती थी। पेई जियो के समाप्त होने के बाद पेई तियानुआन लंबे समय तक चुप रहा, जिसके बाद उसने अपना सिर हिलाया और आहें भरते हुए कहा, हमने गलत निर्णय लिया है। कोई आश्चर्य नहीं कि चेरोन उस युवक के इतने करीब था। तो यह पता चला कि नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की प्रतिध्वनि पहले उसके कारण हुई थी। किसने सोचा होगा कि यह नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की गहरी समझ रखने वाले व्यक्ति को सबसे पहले हमने नाराज़ किया। इसके अलावा उन्होंने प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञों के साथ भी दुश्मनी बनाई। यह वास्तव में निराशाजनक मामला है। इस बार विभिन्न प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञों ने विशुद्ध रूप से नाइन इमॉर्टेलिटी बेल में छिपे रहस्य के कारण ड्रिफ्ट स्नो शहर का दौरा किया। दुख की बात यह है कि आदित्य जो वह आदमी था जिसने घंटी को सबसे ज़ोर से बजाया, वह आदमी जिसके रहस्य को उजागर करने की सबसे अधिक संभावना थी, गुस्से में जाने से पहले भोज में बार बार अपमानित किया गया। यह कितना हास्यास्पद था। सबसे अधिक संभावना है कि जब यह खबर प्रसारित होगी तो ड्रिफ्ट स्नो शहर में पेई तियानुआन के नाम की कई लोगों द्वारा आलोचना की जाएगी। हालाँकि पेई तियानुआन किस तरह का चरित्र था, वह इस तरह की टिप्पणियों से परेशान नहीं होगा। मेरे राजा, चूँकि हम जानते हैं कि दिव्य शिलालेखों के ताओ में तियानवेन की इतनी उच्च उपलब्धियाँ हैं और नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के रहस्य को उजागर करने की संभावना है तो हम अपने बीच की चीज़ों को कैसे सुलझा सकते हैं? पेई यू ने हस्तक्षेप किया। पेई तियानयुआन ने मुस्कुराते हुए उसकी ओर देखा, भोले। उसने आकाशीय घटना के दायरे तक खेती की है और हालाँकि मेरे लिए वह अभी भी एक चींटी जैसा अस्तित्व है, वह मूर्ख नहीं है। अगर हम चीज़ों को सुचारू करने की कोशिश करते हैं और अब हमारे संबंध बनाएँ, अधिक से अधिक वह हमारे साथ शिष्टता का ढोंग करेंगे, लेकिन हमारे संबंध कभी भी बेहतर नहीं होंगे। इसके अलावा तो क्या हुआ अगर दिव्य शिलालेखों में उनकी उपलब्धियाँ बहुत अधिक हैं?
उनकी खेती का आधार अभी भी कमज़ोर है। और क्या हमें वास्तव में एक व्यक्ति की खातिर में एक प्रांत की चुनी हुई अन्य प्रमुख शक्तियों को रोकना चाहिए? पे यू आप बस हैं बहुत भोला। और अगर हम दस हज़ार कदम पीछे हटते हैं और मान लेते हैं कि वह वास्तव में नौ अमरता की घंटी के पीछे के रहस्य को सुलझा सकता है तो इसका क्या? क्या लाभ अंतः उसी का होगा? पेई तियानुआन ने लापरवाही से बात की, उसके शब्दों के कारण पेई यू पीला पड़ गया। पेई तियानुआन के शब्दों ने उसके दिल में ठंडक का एहसास कराया। पेजियो उन चुने हुए लोगों के साथ अपने अच्छे संबंध बनाए रखना जारी रखें। पे यू आप अभी के लिए जा सकते हैं, पेई जियो के समान ही करें। आप अभी भी बहुत कोमल हैं और दुनिया के तौर तरीकों को नहीं जानते हैं, पेई तियानुआन बोला। पे यू ने सिर हिलाया और जल्दी में लग रहा था, तुरंत चला गया। मेरे राजा, जब से आपने पेई यू को यह सब बताया है, तब भी आप उसे जाने क्यों देते हैं? पेई जियो ने एक पल के बाद असमंजस में पूछा। पेई तियानुआन ने पेई जियो को देखा, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। जी कोंग जो उसके बगल में था मुस्कुराया, पेई जियो, जियांगलिंग किंग जानबूझकर ऐसा कर रहा है। पे यू अंतः अभी भी किंग्स मैनर से है। लेकिन वह चेरोन, मुयान और तियानवेन अभी भी काफ़ी अच्छे संबंध बनाए हुए हैं। ईमानदारी से क्या यह अच्छा नहीं है कि आपका जियांग यान और बाकी लोगों के साथ संबंध है, जबकि वह चेरोन और अन्य लोगों के साथ संबंध बनाए रखती है? इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि राजा सही मायने में किस तरफ़ है। जब तक वह उकसावे की पहल नहीं करता तब तक सब कुछ ठीक रहेगा। बस उन्हें आपस में लड़ने दो। पेई ने प्रकाश देखा, उन्होंने सम्मानपूर्वक उत्तर दिया, प्रबोधन के लिए टॉवर लॉर्ड जी को बहुत धन्यवाद। अच्छी तरह सीखें, इससे पहले कि वह खड़ा हुआ और चला गया। जी कोंग ने पेजियो के कंधे पर थपकी दी। इस भोज को असफल माना जा सकता था, लेकिन पेई तियानुआन को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। बाद के दिनों में विभिन्न चुने हुए लोगों के साथ आदित्य की लड़ाई की खबरें प्रसारित होने लगीं। तत्क्षण तियानवेन नाम अत्यधिक चकाचौंध हो गया। बहुत से लोग अंतः जानते थे कि वह युवक जो कुछ दिनों पहले प्राचीन घंटी के नीचे बिना हिले डुले बैठा था, रहस्यमय होने का नाटक नहीं कर रहा था, बल्कि गहरी समझ की स्थिति में था। जहाँ तक जियांग यान की बात है, हर बार जब वह प्रकट होता था तो लोग उसे अजीब भावों से देखते थे जिसके कारण वह बहुत असहज महसूस करता था। उसे लगा जैसे वह टूटने के कगार पर है। जैसे जैसे समय बीतता गया, अधिक से अधिक विशेषज्ञ ड्रिफ्ट स्नो सिटी पहुँचे। ये विशेषज्ञ जिनकी संख्या नौ अमरत्व घंटियों के स्थानों के आसपास बादलों के रूप में थी, वे चुपचाप अमरता की घंटियों पर विचार कर रहे थे। वास्तव में क्लाउड प्रांत की प्रत्येक प्रमुख शक्ति से विशेषज्ञ थे। यहाँ तक कि कई ऐसे भी थे जिन्होंने यहाँ पहुँचने वाले अमर प्रकाश के एक कोरोना को विकीर्ण किया। इस समय पूरे ड्रिफ्ट स्नो सिटी में अचानक भारी हिमपात हुआ। हालाँकि ये बर्फ़ के टुकड़े ठंडे नहीं थे, वे हवा में नाचते थे और बादलों से लगातार गिरते थे, लेकिन जल्द ही जब वे ज़मीन को छूते थे तो एक पोखर में पिघल जाते थे, केवल उस पल के लिए मौजूद होते थे जब वे हवा पर नाचते थे। ड्रिफ्ट स्नो सिटी में स्नो ड्रिफ्टिंग दृश्य सामान्य से भी अधिक सुंदर था। एक निश्चित अमरत्व घंटी के सामने पेई यू सफ़ेद कपड़े पहने हुए थी, अपने हाथ फैलाकर वहाँ खड़ी थी, जिससे बर्फ़ के टुकड़े उसकी हथेली के अंदर आ गए। उसने अपनी खूबसूरत आँखें आसमान की ओर घुमाई और बुदबुदाया, ड्रिफ्ट स्नो सिटी में गिरने वाला हर एक हिमपात, क्या ये तुम्हारे आँसू हैं?
पे यू के शब्दों में आपका स्वाभाविक रूप से ड्रिफ्टस्नो मास्टर का ज़िक्र कर रहा था। किंवदंतियों के अनुसार ड्रिफ्टस्नो मास्टर ने शहर का निर्माण करने के लिए अपने स्वयं के मांस और खून का इस्तेमाल किया और अपनी आत्मा को नौ अमरता की घंटियों में डाल दिया। जब भी घंटियाँ बजती, वह अमर जेड को याद कर रहा होता और जब भी बर्फ़ गिरती, वह उनकी प्रेम कहानी के लिए उसके आँसू होते। आप बहुत ही व्यग्र हैं, चेरोन मुस्कुराते हुए पेई यू की तरफ़ चला गया। हालाँकि उनका मानना था कि किंवदंतियाँ सच थीं, लेकिन उन्हें विश्वास नहीं था कि बहती बर्फ़ ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के आँसू थे। पे यू ने चेरोन को घूरते हुए कहा, कुछ भी संभव है, घंटियों के भीतर का रहस्य अभी तक उजागर नहीं हुआ है, और तियानवेन ने यह भी कहा कि उन्होंने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर को पहले एक दृष्टि में देखा था। और क्या चीज़ें संभव नहीं हैं? वह आदमी बहुत राक्षसी है, हालाँकि मैं घंटियों के साथ भी एक संबंध बना सकता था और उन्हें प्रतिध्वनित कर सकता था। मैंने ऐसा कोई दृश्य कभी नहीं देखा जब मैंने अपनी धारणा को भीतर डुबो दिया। उस आदमी ने वास्तव में कहा कि उसने ड्रिफ्टस्नो को देखा, मास्टर, यह बिल्कुल अविश्वसनीय है। दिव्य शिलालेखों के दाव में उनकी उपलब्धियाँ कितनी उच्च हैं? आदित्य की ओर देखते ही चेरोन का मुँह कुछ ऐंठ गया। आदित्य से जुड़ी नौ अमरता घंटियों में से यह पहले से ही पांचवां है। इससे पहले कि उसे अपने भीतर के रहस्य को जानने का मौका मिले, उसे रनिक शिलालेखों को समझना होगा और सभी नौ प्राचीन घंटियों के साथ संबंध बनाना होगा। इस समय आदित्य विशाल घंटी के सामने बैठ गया। उसकी धारणा घंटी के भीतर गहराई से डूबी हुई थी। या शायद यह कहना बेहतर होगा कि उनकी धारणा वर्तमान में एक दृश्य के अंदर डूबी हुई थी। इस दृश्य में बर्फ़ के टुकड़े लगातार हवा में नाचते रहे। एक सुंदर, विशाल किले के सामने एक विशाल आकृति चुपचाप वहाँ बैठी थी। इस विशाल आकृति की ऊंचाई तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस मीटर से अधिक थी और ऐसा लग रहा था जैसे उसका सिर आकाश को छू सकता है। इतने विशाल को देखकर बस भयानक था। हालाँकि इस भयानक दैत्य के लिए बस इतना ही था कि उसका शरीर बड़ा था। उसके रूपरंग सुंदर थे और उसके चेहरे पर सौम्यता और शांति के भाव थे। उसकी आँखें क्षितिज को घूर रही थीं, लालसा की भारी भावना से भरी हुई थी और उसने अपना हाथ बाहर निकाला और बर्फ़ के टुकड़े को अपनी हथेली के अंदर पिघलाते हुए लगातार गिरने दिया। हालाँकि ऐसा लग रहा था कि वह ठंडक को महसूस नहीं कर पा रहा था। वह बस हमेशा हमेशा के लिए ऐसे ही बैठा रहा, मानो वह मरते दम तक ऐसा ही करने की योजना बना रहा हो। किसी कारण से उसने इस भावना को दूर कर दिया कि उसने पहले ही अनगिनत वर्षों के बीतने का अनुभव कर लिया था। यह विशाल आकृति निस्संदेह ड्रिफ्ट स्नो मास्टर थी। उनका शरीर तीस हज़ार मीटर से अधिक आकार का था और महापुरुषों का पात्र था। कोई केवल अनुमान लगा सकता है कि उसका खेती का आधार कितना भयानक था। इससे पहले आदित्य ने पे यू को ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की किंवदंतियों के बारे में बात करते हुए सुना था। हालाँकि उनका मानना था कि इस दुनिया में किसी का प्यार इतनी गहराई तक पहुँच सकता है और वह अमर जेड के जुनून में भी विश्वास करता है। फिर भी उन्हें कुछ संदेह हुआ जब उन्होंने शहर के निर्माण के लिए अपने मांस और रक्त का उपयोग करके ड्रिफ्टस्नो मास्टर के बारे में सीखा और अपनी आत्मा को अमरता की नौ घंटियों में डाल दिया। हालाँकि अभी नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स के एक दृश्य में जब उन्होंने ड्रिफ्टस्नो मास्टर की विशाल आकृति को देखा तो उनके सभी संदेह दूर हो गए। ड्रिफ्टस्नो मास्टर का साधना आधार अमरनीम स्तर से बहुत अधिक ऊँचा हो सकता है।
यह केवल सामान्य था यदि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के स्तर का एक विशेषज्ञ उन चीज़ों को करने में सक्षम होता जो किसी को लगता था कि यह असंभव है। हकीकत में आदित्य की आँखें धीरे धीरे खुली। उसकी टकटकी अभी भी नाइन इमॉर्टेलिटी बेल को टकटकी लगाकर देख रही थी। घंटी से जगमगाती रौनिक रोशनी और उसके भीतर एक निश्चित प्रकार की कानून ऊर्जा होनी चाहिए जो घंटी को सक्रिय कर सके और भीतर के रहस्य की जाँच कर सके। लेकिन कानून ऊर्जा के प्रकार की परवाह किए बिना अभी भी कुछ कमी महसूस हुई। तियानवेन इस समय चेरोन ऊपर चला गया। उसने आदित्य को घूरते हुए पूछा, इस बार तुमने क्या देखा है? आदित्य ने चेरॉन को देखा, अपना सिर हिलाते हुए जवाब दिया, दृश्य केवल स्पष्ट हो गया था। मैंने एक विशाल व्यक्ति को देखा, ड्रिफ्टस्नो मास्टर चुपचाप बैठे हुए थे जैसे कि मौत की प्रतीक्षा कर रहे हों। इमोर्टल जेड के जाने के बाद यही दृश्य होना चाहिए। ड्रिफ्टस्नो मास्टर एक गहन चिंतन में डूबा हुआ था। हालाँकि हथियार बनाने के प्रति अमर जेड का जुनून उसके लिए उसके प्यार की गहराई को पार कर गया। ड्रिफ्टस्नो मास्टर अत्यंत जुनून का व्यक्ति था। ड्रिफ्टस्नो मास्टर की ताकत और दिखने के आधार पर अगर वह महिलाओं को चाहता था तो यह अज्ञात था कि कितनी महिलाएँ खुद को अपने गले लगाने के लिए तैयार होंगी। फिर भी उसने अमर जेड के सपने को पूरा करने के लिए अपना जीवन बलिदान करने का फैसला किया। The drift snow master. काश मैं उसे व्यक्तिगत रूप से देख पाता, पेयू बड़बड़ाया, कुछ हद तक आदित्य से ईर्ष्या कर रहा था। इस साथी ने महापुरुषों के चरित्र ड्रिफ्ट स्नो मास्टर को देखा था। वह मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन आश्चर्य करती थी कि वह कैसा दिखता था। द ड्रिफ्ट स्नो मास्टर किंवदंतियों का एक चरित्र है। मुझे स्वाभाविक रूप से उम्मीद है कि ड्रिफ्ट स्नो सिटी के लोग व्यक्तिगत रूप से उनकी भव्यता को देख पाएँगे, आदित्य बोला। यदि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर अब प्रकट होता है तो यह निस्संदेह ड्रिफ्ट स्नो शहर के नाम को क्लाउड प्रांत के माध्यम से गूंजने का कारण बनेगा, जिससे यह जियांगलिंग देश के सबसे बड़े मुख्य शहर किंग सिटी से भी अधिक लोकप्रिय हो जाएगा। वर्तमान में अत्यधिक संख्या में विशेषज्ञ पहले से ही एकत्रित हो चुके थे और सभी क्रमशः घंटी के साथ संवाद करने का प्रयास कर रहे थे। हालाँकि ऐसे कई लोग थे जो कनेक्शन की थोड़ी सी भावना बनाने में कामयाब रहे, किसी ने भी घंटियों को इतनी ज़ोर से झंकारने का कारण नहीं बनाया जितना आदित्य ने किया था। प्राचीन घंटियों के भीतर के दृश्य को देखने वाले हैं या नहीं, इस बारे में किसी को कुछ नहीं पता था। और इस समय अमर प्रकाश की कई किरणें आसमान से चमक उठीं, जिससे कई लोगों के सिर ऊपर की ओर मुड़ गए, जैसे उनके चेहरों पर खौफ दिखाई दे रहा था। वे अमरनीम विशेषज्ञ हैं, वे सभी अमर हैं। ऐसा लगता है कि विभिन्न प्रमुख शक्तियों के अमरनीम विशेषज्ञ आखिरकार आ गए हैं, भीड़ ने चुपचाप अनुमान लगाया। इससे पहले जितने विशेषज्ञ आए थे, वह महज एक हिस्सा थे। अब प्रमुख शक्तियों के पात्र सभी आ जाने चाहिए थे। राजा के आदेश को फैलाओ। तीन दिन बाद प्राचीन घंटियों का स्थान आकस्मिक उपयोग के लिए निषिद्ध होगा। केवल प्रमुख शक्तियों के लोग ही रह सकेंगे। जो लोग संबंध नहीं बना सकते थे, उनके लिए कोई भी पीछे नहीं रहना है। वे केवल निर्धारित सीमाओं के बाहर तमाशा जारी रख सकते हैं। इसी दौरान क्षेत्र में एक तेज आवाज़ गूंज उठी। क्या जीनियस और विभिन्न शक्तियों में से चुने गए अपने हथियार बनाने की प्रक्रिया शुरू करने वाले हैं? पेयू बुदबुदाया। आदित्य ने उसे देखा और पूछा, उन्हें घंटी के सामने हथियार क्यों बनाना चाहिए? इसका परिचालित किंवदंतियों से कुछ लेना देना है।
ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की आत्मा को घंटियों में डाला जाता है। हो सकता है यह हथियार बनाने के संबंध में उनके और अमर जेड के जुनून के कारण था। इसलिए जब हथियार की भावना प्रकट होती है, यदि कोई घंटियों के साथ जुड़ सकते हैं तो वे अमरता की भावना का एक कतरा प्राप्त करने में सक्षम हो सकते हैं। इसका उपयोग करके वे रहस्य को बेहतर ढंग से जानने के लिए घंटी के साथ एक बेहतर संबंध बना सकते हैं। अतीत से हथियार बनाने वालों की पीढ़ियों ने शक्तिशाली हथियार बनाने की तकनीकें हासिल की हैं और नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स से पहले कला। पे यू ने धीरे से समझाया, जैसा कि कहा जाता है, नौ अमरता की घंटियाँ अमर लोगों से सवाल नहीं करती। और नश्वर लोगों के लिए एक बार जब वे हथियार फोर्जिंग के माध्यम से सभी नौ घंटियों के साथ एक संबंध प्राप्त कर लेते हैं तो उनके पास अमरत्व पर चढ़ने का अवसर होगा। एक कदम यह अफवाह युगों से चली आ रही है, लेकिन इससे पहले कभी किसी ने इसका खुलासा नहीं किया। एक कदम से अमरता की ओर बढ़ना, आदित्य ने सिर हिलाया। खेती एक ऐसी चीज थी जिसे आपने कदम कदम पर बनाया था। एक नहर तभी बनती थी जब पानी की पर्याप्त बूंदें एकत्र हो जाती थीं। जब किसी का साधना आधार पर्याप्त होता तो वे स्वाभाविक रूप से आगे बढ़ने में सक्षम होते। लेकिन उससे पहले यह असंभव था। यह स्वर्ग और पृथ्वी द्वारा स्थापित एक नियम था, एक अटूट नियम। इसलिए आदित्य को उस अफवाह पर विश्वास नहीं हुआ। हालाँकि चूँकि यह अफवाह किसी तरह शुरू हुई, इसलिए निश्चित रूप से आग के बिना धुआँ नहीं होगा। इसमें कोई छिपा अर्थ हो सकता है, बस यह कि अभी तक कोई नहीं जानता था और इसलिए इसे जनता ने गलत समझा। तीन दिन और हैं। उस स्थिति में मैं जाऊँगा और अगली अमरता बेल से जुड़ूँगा बोलने के बाद आदित्य खड़ा हुआ और चेरोन और मुयान के साथ चला गया। इन कुछ दिनों में वे आदित्य के साथ थे। सबसे पहले यह दूसरों को आदित्य के खिलाफ कार्रवाई करने से रोकने के लिए था, जबकि दूसरी बात वे देखना चाहते थे कि आदित्य कितनी दूर तक यात्रा कर सकता है, क्या वह सभी नौ प्राचीन घंटियों से जुड़ पाएगा। यदि नौ अमरता की घंटियों के भीतर के रहस्य को उजागर किया जा सकता है तो खोलने वाले की पहचान कोई और नहीं बल्कि आदित्य होगी। जैसे जैसे समय बीतता गया, प्रमुख शक्तियों के अधिक से अधिक लोग आ गए। हर जगह अमर दिखाई दे रहे थे और उनके चारों ओर अमर प्रकाश का कोरोना अतुलनीय रूप से चकाचौंध कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि तीन दिनों का समय बड़ी तेजी से बीत रहा है। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के केंद्र में एक विशाल सार्वजनिक चौक था। जियांगलिंग किंग, उनके अधीनस्थ और अमर फाउंडेशन विशेषज्ञों की एक रेजिमेंट वहाँ पर खड़ी थी। प्रत्येक एक भयानक ताकत को बाहर निकालता है, जिससे आसपास के लोगों को दमन की भावना महसूस होती है। हर कोई नाइन इमॉर्टेलिटी बेल की आत्मा का प्रकट होना इस बार पहले से कहीं अधिक स्पष्ट है। हमें यह देखने के लिए आज यहाँ सभी प्रतिभाओं के प्रयासों पर निर्भर रहना होगा कि क्या हमारे पास घंटियों के भीतर के रहस्य को उजागर करने का मौका है। पेई तियानयुआन हवा में खड़ा था, उसकी सुरीली आवाज सभी आठ दिशाओं में गूंज रही थी। उन लोगों के लिए जिनका यहाँ कोई व्यवसाय नहीं है, यदि आप देखना चाहते हैं तो आप पीछे हट सकते हैं और स्थापित सीमाओं पर खड़े हो सकते हैं, पेई तियानयुआन ने जारी रखा। उसके बाद कई लोग अनिच्छा से क्षेत्र छोड़ दिया। उसी समय अमरता की घंटियों के प्रत्येक स्थान के लिए शिखर स्तरीय प्रमुख शक्तियों के अभिजात वर्ग को देखा जा सकता था। इमॉर्टल फाउंडेशन के विशेषज्ञों के लिए वे ड्रिफ्ट स्नो सिटी के मध्य क्षेत्र के ऊपर हवाई क्षेत्र में खड़े थे। अपनी तेज इंद्रियों के साथ वे ड्रिफ्ट स्नो सिटी में कहीं भी खड़े हो सकते थे और फिर भी घटनाओं को स्पष्ट रूप से देख सकते थे।
अभी आदित्य आठवीं अमरता की घंटी के सामने था। उसने अपना सिर उठा लिया और आकाश की ओर देखने लगा जैसे उसकी आँखों में तेज चमक रहा हो। वह ठंडक की एक टकटकी को उस पर वापस शूटिंग करते हुए महसूस कर सकता था, जिससे एक तीव्र हत्या का इरादा पैदा हो गया था। यह व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि बैटल हेवंस इमोर्टल मैनर का जूरियस था। पहले वह बड़ी अनिच्छा से चला गया और आज वह अपने संप्रदाय के और भी कई विशेषज्ञों के साथ लौटा और पहले से कहीं अधिक असाधारण दिखाई दिया। जूरियस के साथ एक आदमी था जो आदित्य की तरफ़ उसी तरह घूर रहा था। उसने फिर पूछा, यह आदमी रनिक शिलालेखों से शक्ति उधार लेने और युद्ध में आप सभी को हराने में सक्षम है? जूरियस की भौहें तन गईं। अपने दिल में कुछ नाखुशी महसूस करते हुए उन्होंने ठंडेपन से जवाब दिया, वह ठीक है। दिव्य शिलालेखों में उनकी उपलब्धियाँ बहुत अधिक हैं और जब वह रनिक शिलालेखों की शक्ति उधार लेते हैं तो उनका युद्ध कौशल अकल्पनीय होता है। ठीक है, उस स्थिति में चलो उस प्राचीन घंटी की ओर चलते हैं जहाँ वह है। वह व्यक्ति बोला। उसके शब्दों ने जूरियस को कठोर कर दिया क्योंकि उसने अपना सिर हिला दिया। अगर हम वहाँ जाते हैं तो हमारे लिए मौका और भी छोटा होगा। यह उपयुक्त नहीं है। यदि आप नहीं जाते हैं तो मैं जाऊँगा, वह व्यक्ति जारी रहा और उस प्राचीन घंटी की ओर बढ़ा जहाँ आदित्य था। बैटल हेवंस इमॉर्टल मेनर के अन्य विशेषज्ञ जूरियस को घूरते रहे और उनमें से एक बड़े ने पूछा, जूरियस क्या चल रहा है? मुझे ऐसा क्यों लगता है कि आपका व्यक्तित्व एक पायदान नीचे चला गया है और आप पहले से कहीं अधिक सतर्क हैं? आपको भी लगता है तीसरे स्तर के आरोही के खिलाफ जाने पर आपके दिल में घबराहट? अंकल मास्टर बस देखना जारी रखें, वह आदमी निश्चित रूप से हंगामा करेगा। उसे हमारी दृष्टि में रखना बेहतर है। यदि वह वास्तव में वह है जो घंटी के रहस्य को उजागर कर सकता है तो हम बेहतर पहले संप्रदाय होंगे जो उसे हमारे नियंत्रण में रखते हैं। जूरियस ने चेतावनी दी, लेकिन उनके संप्रदाय के कई लोगों को यह नहीं लगा कि यह महत्वपूर्ण था। अंत में जूरियस अकेले ही आगे बढ़ सकता था, एक और प्राचीन घंटी की ओर बढ़ रहा था। जूरियस के लिए ही नहीं, इससे पहले आदित्य की तलाश में भाग लेने वाले अन्य सभी प्रतिभागी अपने संप्रदायों के विशेषज्ञों के साथ लौट आए। नियोन, मैंने सुना है कि कोई है जिसने तुम्हें पहले घायल किया था। वह कौन है? क्या हम उसे तुम्हारे लिए मार दें? सात तलवार संप्रदाय की दिशा में वहाँ के विशेषज्ञ बादलों के समान असंख्य थे। जिस व्यक्ति ने नियॉन से बात की वह अमर फाउंडेशन रैंक का विशेषज्ञ था। कोई जरूरत नहीं है, मैं अपना मामला खुद संभाल सकता हूँ। यहाँ तक कि अगर वह मर भी जाए तो मैं उसे अपने हाथों से मार डालूँगा, नियॉन ने अस्वीकार कर दिया। उसकी निगाहें आदित्य की ओर मुड़ गईं जैसे कि एक ठंडी हत्या का इरादा टिमटिमा रहा हो। वह स्वाभाविक रूप से अपने संप्रदाय के विशेषज्ञों से सहायता मांग सकती थी, लेकिन अगर उसने ऐसा किया तो यह बात फैल गई कि उसे तीसरे स्तर के आरोही को मारने के लिए अपने संप्रदाय से मदद की भी जरूरत है। भविष्य में संप्रदाय के भीतर हर कोई उसके अस्तित्व का तिरस्कार करेगा और उसके बारे में मजाक की तरह बात करेगा। इसलिए उससे बचने के लिए भले ही वह अपनी शक्ति से आदित्य को न मार सके, लेकिन वह कभी भी अपने संप्रदाय के विशेषज्ञों से उसकी मदद करने का अनुरोध नहीं करेगी। वंडरगेट इमोर्टल मेनर के विशेषज्ञ भी पहुँचे। वे हवा में खड़े हो गए और उनमें से कईयों की निगाहें चेरोन पर थीं जब उन्होंने पूछा, चेरोन, क्या तुम तैयार हो? हम, मैं अपना सर्वश्रेष्ठ करूँगा, चेरोन ने अपने संप्रदाय के सदस्यों को घूरते हुए उत्तर दिया।
महान, हम अमरता की घंटियों के भीतर के रहस्य को उजागर करने में आपकी सफलता की आशा कर रहे हैं। इस बार हालाँकि आपके स्वामी हमारे साथ नहीं आए, फिर भी वे आपके बारे में बहुत चिंतित हैं। कड़ी मेहनत करें, उन्हें निराश न करें, उस व्यक्ति ने कहा। यद्यपि विभिन्न प्रमुख शक्तियों के अधिक शक्तिशाली विशेषज्ञ पहुँचे, आने वाले समय को छोड़ना बहुत शक्तिशाली पात्रों के लिए असंभव था। आखिरकार नाइन इमॉर्टेलिटी बेल यहाँ युगों से चली आ रही थी, और इसके भीतर निहित रहस्य इतने बड़े नहीं होंगे कि वास्तव में शक्तिशाली अस्तित्व को आकर्षित कर सकें। लेकिन फिर भी यहाँ जुटे विशेषज्ञों की ताकत अब लोगों को चौंका देने के लिए काफी थी। केवल एक नजर हवा में कई अमर श्रेणी के विशेषज्ञों को देखने में सक्षम होगी। उसी समय प्रत्येक नौ अमरता की घंटी के सामने स्वर्ग के चुने हुए और प्रत्येक शक्ति के प्रतिभाएँ पहले से ही वहाँ एकत्रित थे। उन्होंने अपने मन और आत्माओं को स्थिर किया। सभी नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स के सामने एक हथियार बनाने की तैयारी कर रहे थे, इस उम्मीद में कि वे हथियार बनाने की प्रक्रिया को उनसे जोड़ने के लिए भीतर के रहस्य को उजागर करने की एक विधि के रूप में उपयोग करेंगे। आदित्य जिस नाइन इमॉर्टेलिटी बेल के सामने थे, उसके लिए भी वैसे ही कई विशेषज्ञ थे। वे हवा में खड़े होकर हथियार बनाने की तैयारी कर रहे थे। केवल आदित्य ही उसी स्थिति में रहा जहाँ वह था, दूसरे क्या कर रहे थे इसकी परवाह न करते हुए, जैसे कि वह केवल एक तमाशबीन हो। हर कोई अब समय शुरू होता है, हवा से जियांगलिंग किंग की आवाज गूंज उठी। वह ऊँचे स्थान पर खड़ा हुआ और नीचे के विशेषज्ञों पर अपनी दृष्टि डाली। प्राचीन घंटियों के ऊपर हवाई क्षेत्र में लगभग 10 मिलियन प्रतिभाएँ एकत्रित थीं, लेकिन इतना होने के बावजूद पेई तियानयुआन को बहुत अधिक उम्मीद नहीं थी। इतने साल बीत जाने के बाद भी आज तक इस रहस्य से पर्दा नहीं उठा। हालाँकि ये लोग अपनी ऊँची महत्वाकांक्षाओं और इच्छाओं के साथ यहाँ आए थे, लेकिन अंततः उन्हें निराश होकर लौटना पड़ा। उन्होंने ऐसे कई मामले देखे हैं। दूर से दर्शक देखते रहे, उनकी निगाहें प्रमुख शक्तियों की विभिन्न प्रतिभाओं पर केंद्रित थीं। इस बार क्या कोई इतिहास रचने में सक्षम होगा जो प्राचीन घंटियों के पीछे की पहेली को सुलझाएगा, जो युगों से एक रहस्य बना हुआ है। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स के स्थानों पर वहाँ का तापमान झुलसा देने वाला था, क्योंकि विभिन्न प्रकार के हथियार बनाने वाली भट्टियाँ एक के बाद एक दिखाई देने लगीं, हवा में तैरती हुई अपने स्वयं के प्रकाश से विकीर्ण हो रही थीं, क्योंकि विशेषज्ञ क्रमशः अपनी फोर्जिंग प्रक्रिया तैयार करने लगे। स्वाभाविक रूप से ऐसे चुने गए थे जिन्होंने दिव्य हथियार बनाने का विकल्प नहीं चुना था। ये लोग दैवीय शिलालेखों के अच्छे जानकार थे और प्राचीन घंटियों के साथ पहले से ही संबंध स्थापित कर चुके थे। अभी वे चुपचाप घंटियों के सामने चिंतन में बैठे थे, उससे संवाद करने का प्रयास कर रहे थे। इन लोगों के भीतर मेघ प्रांत की प्रमुख शक्तियों में से कई थे। कितनी तेज लपटे हैं, उनमें से कई आग की असामान्य किस्में हैं। वास्तव में यहाँ तक कि एक हथियार बनाने के लिए अमर आग का उपयोग करने वाले लोग भी हैं। हवा के बीच में अमर विशेषज्ञों की आँखें कभी कभी तीक्ष्णता से चमक उठती थीं, क्योंकि वे अपने दिव्य हथियारों को बनाने का प्रयास करने वाले प्रतिभाओं का सर्वेक्षण करते थे। पेई तियानयुआन, जी कोंग और ड्रिफ्ट स्नो सिटी के सिटी लॉर्ड एक साथ खड़े थे।
उनके अलावा क्लाउड प्रांत की विभिन्न शक्तियों के सदस्य भी थे। इस बार ऐसा लगता है कि जियांग कबीले वंडरगेट इमोर्टल मैनर की तुलना में इस घटना को अधिक गंभीरता से लेते हैं। उन्होंने इस कार्यक्रम में और विशेषज्ञों को यहाँ भेजा है। पेई तियानयुआन ने किनारे की ओर देखा। जियांग कबीले के लोग एक गठन में खड़े थे क्योंकि उनकी नजरें जियांग यान और उनके जियांग कबीले से युवा पीढ़ी के चुने हुए लोगों पर केंद्रित थीं। इस समय जियांग यान जिस ज्वाला को नियंत्रित कर रहा था, वह निस्संदेह एक खजाना था। अस्तित्व में और बाहर बर्फीले क्यूई की लपटें झिलमिलाती देखी जा सकती थीं और आग के भीतर शीतलता का एक घटक था। इस प्रकार की आग को बर्फीले अंडरवर्ल्ड की लपटों के रूप में जाना जाता था और इसमें अत्यधिक विनाशकारी गुण होते थे। बस इसे थोड़ा सा छूने से किसी को बड़ी चोट लग सकती है। वंडरगेट इमोर्टल मैनर के कुछ शिष्य और कुछ बुजुर्ग हैं, लेकिन उनके लोगों की संख्या जियांग कबीले की तुलना में बहुत कम थी। पेई तियानयुआन ने फिर चेरोन पर अपनी निगाहें जमाईं। चेरोन की लपटें सुनहरे रंग की थीं, उसकी आंखों में भी सोने के छींटे देखे जा सकते थे। आग की लपटों ने फोर्जिंग सामग्री को ढक लिया और फोर्जिंग की प्रक्रिया जारी रहने के बाद एक के बाद एक सुनहरा अग्नि कमल खिलता हुआ प्रतीत हुआ। कितना सटीक नियंत्रण, ऐसा लगता है कि इन प्रतिभाओं के फोर्जिंग के तरीके आदर्श से बहुत ऊपर हैं और इन्हें असाधारण माना जा सकता है, जी कांग बड़बड़ाया। हथियार फोर्जिंग, जियांग कबीले और वंडरगेट अमर मनोर पर ध्यान केंद्रित करने वाली दो शक्तियों के अलावा युवा पीढ़ी के कई अन्य संभ्रांत हथियार भी मौजूद थे। आदित्य अभी भी आठवीं अमरता की घंटी के सामने था। वह अपनी आंखें बंद करके वहां बैठ गया क्योंकि स्वर्ग और पृथ्वी की रोशनी अंधेरे में बह रही थी, एक निराकार ऊर्जा में एकत्रित हो रही थी जो दृष्टि से छिपी हुई थी, सीधे कानून ऊर्जा में परिवर्तित होने से पहले नौ अमरता की घंटी के ऊपर लगातार घूम रही थी जो सीधे अंदर आ गई थी। नौ अमरता बेल। ठीक इसी क्षण आदित्य ने अपने भीतर की धारणा को डूबो दिया जैसे कि एक शहर उनकी आंखों के सामने आ गया। इस बार आदित्य ने ड्रिफ्ट स्नो इन देखा। कल की सराय आज की सराय से कई गुना अधिक सुंदर थी। हालांकि दृश्य समान थे, वातावरण अलग था और अधिक बारीकी से पृथ्वी पर स्वर्ग जैसा दिखता था। हवा में सन्नाटे ने उनके दिलों में एक मार्मिकता महसूस की और जो बात उन्होंने शुरू की वह यह थी कि सराय के शीर्ष पर एक अतुलनीय सुंदर आकृति चुपचाप वहां लेटी हुई थी। वह एक सुंदर लंबी पोशाक में थी और उसकी सुंदरता एक ताजा खिले हुए फूल की तरह थी जो सभी बर्फ के टुकड़ों के बीच में और भी अधिक प्रमुख थी। तेजी से पिघलने से पहले बर्फ के टुकड़े उसके शरीर पर गिरे। वह सुंदर आकृति भीतर ही भीतर उदासी के संकेत के साथ मुस्कुराई और उसके बगल में मानव निर्मित पहाड़ों में शब्दों की एक पंक्ति उकेरने लगी। एक शहर को तब तक परिष्कृत करना जब तक हम दोनों बुढ़ापे से मर नहीं जाते। भगवान पति अनिच्छुक थे, आपकी प्यारी पत्नी ने अपनी पूरी कोशिश की लेकिन स्वर्ग उनकी इच्छा को पूरा करने के लिए तैयार नहीं था। इस जगह में जहां हम प्यार में पड़ गए, ड्रिफ्ट स्नो इन के शीर्ष पर मैं अपने पति के लिए हमारे प्यार से निर्मित निर्माण की सुंदरता को देखने के लिए यहाँ प्रतीक्षा कर रही हूँ।
वे मनोहर शब्द उसकी भावनाओं की तीव्र हलचल से भरे हुए थे। इस क्षण पर्वत कांपने लगे, अंतरिक्ष भी कांपने लगा। जैसे जैसे समय अपने आप रुकता गया वैसे वैसे हिमपात का गिरना भी बंद हो गया। केवल यह देखने के लिए कि इस समय सराय के ऊपर की ओर जाने वाली सीढ़ी पर एक सुंदर दिखने वाला युवक कांपते हुए कदमों से चल रहा था। कदम से कदम ऊपर की ओर वह बर्फ़ में पड़ी आकृति की ओर बढ़ रहा था। उसके दोनों हाथ और पैर काँप रहे थे। उसका सुंदर चेहरा चिंता और भय से भरा हुआ था, जैसे कि वह एक अत्यधिक पीड़ा सह रहा हो। अंत में वह महिला के पास पहुँचा। थपथपाने की आवाज़ के साथ उसके घुटनों पर गिरते ही उसके पैरों ने रास्ता दे दिया। उसके कांपते हाथ आगे बढ़ना चाहते थे, फिर भी क्या मिल जाए इस डर से उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी। एक पल अनंत काल की तरह लगा, उसकी आँखों से खून बह रहा था, इस तरह का दर्द उसके लिए बहुत क्रूर था। अमर जेड, तुम हमारे लिए इतने क्रूर क्यों हो? युवक की आवाज़ काँप उठी, और जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, ज़मीन पर बर्फ़ पिघल गई क्योंकि पहाड़ और भी हिंसक रूप से कांपने लगे। आपने कहा था कि आप एक शहर के रूप में एक अभूतपूर्व दैवीय हथियार बनाना चाहते हैं। मैं आपके साथ एक लंबी और कठिन यात्रा पर गया। आपकी इच्छा को पूरा करने के लिए अत्यंत मूल्यवान सामग्री और खजाने को इकट्ठा किया। मैं केवल दुनिया के दृश्यों की प्रशंसा करना चाहता था। आपकी कंपनी में हमेशा के लिए, फिर भी हथियार बनाने के लिए आपका जुनून मेरे लिए आपके प्यार से कहीं अधिक था और आपने मेरा पीछा करने से इनकार कर दिया। उसकी आँखों से खून टपकने लगा, जैसे ही युवक का शरीर बेकाबू होकर कांपने लगा, और सिर्फ़ एक तर्क के लिए, तुम ऐसा क्यों करते हो, तुम मुझे इतनी क्रूरता से क्यों सजा देते हो? ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने आखिरकार अपने हाथों को फैलाया, हल्के से अपने प्रेमी के चेहरे को सहलाया। लेकिन जिस क्षण वह उसके संपर्क में आया, सुंदर आकृति का शरीर अचानक सफ़ेद रोशनी में बदल गया, एक भ्रमपूर्ण शरीर बन गया। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के शरीर में कंपन तेज हो गया। उस मायावी महिला ने ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की ओर सीधे देखा और सौम्यता और मधुरता की मुस्कान बिखेरी, मानो अपने कार्यों की इच्छा दिखा रही हो और वह बिना किसी पछतावे के ऐसा करेगी, भले ही समय उलट जाए। एक क्षण बाद वह मायावी शरीर धुएँ के टुकड़ों में परिवर्तित हो गया जो पतली हवा में फैल गया। युवक ने व्यर्थ ही अपने हाथ फैला दिए, कुछ भी पकड़ने में असफल रहा। उसका चेहरा और भी पीला पड़ गया, पूरी तरह से बिना किसी रंग के। अर्घ उस युवक ने अपना सिर पीछे फेंका और दहाड़ा। पूरा अंतरिक्ष कांपने लगा जैसे कि विनाश के कगार पर हो और ऐसा लग रहा था कि पूरा परिदृश्य टूटकर बिखरने वाला है। तुमने वास्तव में इसे शुद्ध करने के लिए अपने मांस और रक्त का उपयोग किया, यह चाहते हुए कि यह पूर्णता तक पहुँचे। लेकिन तुम मेरे प्रति इतने क्रूर क्यों हो? यह युवक कोई और नहीं बल्कि ड्रिफ्ट स्नो मास्टर था। उन्होंने असीम पीड़ा को सहते हुए अपने दिल को बाहर निकाल दिया। उसकी नज़र फिर उस शहर की ओर मुड़ी जिसे उसने और अमर जेड ने मिलकर बनाया था। ठंडी हवा चली, बर्फ़ के टुकड़े फिर गिरे। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के बाल काले से सफ़ेद हो गए क्योंकि वह वहाँ अकेलेपन में खड़ा था, खाली शहर को घूर रहा था, उस महिला की कब्रगाह जिसे वह प्यार करता था।
दृश्य तब फीका पड़ गया धीरे धीरे धुंधला हो गया क्योंकि आदित्य ने अमरता की घंटी से अपनी धारणा वापस लेने के बाद चुपचाप आहें भरते हुए अपनी आँखें खोली। ऐसा लगता है कि वास्तविकता अभी भी दर्ज की गई किंवदंतियों से थोड़ी अलग है, आदित्य बुदबुदाया। अमर जेर एक आदर्श शहर को परिष्कृत करने के लिए अपने जीवन का उपयोग करना चाहता था। हथियार बनाने के प्रति उसके जुनून के कारण नहीं, बल्कि ड्रिफ्टस्नो मास्टर के लिए उसके प्यार के कारण इतना गहरा था कि उसे हड्डियों में उकेरा जा सकता था और दिल में उकेरा जा सकता था। वह चाहती थी कि वे एक साथ वृद्धावस्था में मरें, पूर्णता के चरम पर कुछ अभूतपूर्व बनाएँ जो हमेशा के लिए रह सके, क्योंकि उन्होंने अपनी रचना की सुंदरता में हमेशा के लिए एक साथ अपना जीवन व्यतीत किया। दोनों के आदर्श आपस में टकरा गए, जिसके कारण विवाद हुआ। ड्रिफ्टस्नो मास्टर को दिखाने के लिए उसने वास्तव में इस शहर को परिष्कृत करने के लिए अपना जीवन सार त्याग दिया। अंत में ड्रिफ्टस्नो मास्टर उसे धुएँ में तब्दील होने और पतली हवा में घुलने से पहले केवल एक अंतिम बार देखने में कामयाब रहे। नाइन इमॉर्टेलिटी बेल्स ने उन्हें एक के बाद एक दृश्य दिखाए। घंटियों के भीतर ड्रिफ्टस्नो मास्टर और अमर जेड के बीच की सच्ची कहानी दर्ज की गई थी। एक और घंटी बाकी है, आदित्य ने चुपचाप सोचा। वह खड़ा हुआ और अंतिम प्राचीन घंटी की ओर चल पड़ा। उसी समय कई प्रतिभाएँ पहले ही आत्मविसर्जन की स्थिति में आ चुकी हैं, क्योंकि उन्होंने हथियार बनाने की प्रक्रिया में अपना सब कुछ झोंक दिया था। जैसे जैसे क्षेत्र के चारों ओर गर्मी बढ़ती जा रही थी धीरे धीरे दैवीय हथियारों के कई भ्रूण रूपों का निर्माण हुआ। फोर्जिंग प्रक्रिया में सहायता करने के लिए रनों की शक्ति का उपयोग करके ईश्वरीय हथियारों को फोर्ज करना, किसी के द्वारा बनाए गए हथियार को अमरता की डोर से जोड़ने की आशा में हवा में विशेषज्ञ में से एक ने नीचे प्रतिभाओं को याद दिलाते हुए बात की। लेकिन निश्चित रूप से असली कारण यह था कि वे घंटियों के भीतर छिपे रहस्यों को हासिल करना चाहते थे, चाहे वह प्राचीन फोर्जिंग के तरीके हों या कुछ और। यदि नहीं तो उन्हें केवल एक दिव्य अस्त्र बनाने के लिए विशेष रूप से यहाँ आने की क्या आवश्यकता थी? उनके लिए यह अधिक सुविधाजनक होगा कि वे अपने ठिकानों पर दैवीय हथियारों का निर्माण करें। असंख्य लपटें जगमगा उठीं और भी तीव्र हो गईं क्योंकि उनकी चमक ने इस स्थान को रोशन कर दिया, जिससे भीड़ से प्रशंसा की आह निकल गई। जियांग यान और चेरोन वास्तव में कमाल के हैं। उन्होंने जो हथियार बनाए हैं, वे तेज़ी से अमर श्रेणी की ओर बढ़ रहे हैं। उन्हें देखते ही कई लोगों ने कमेंट किए। उनके अलावा उनके संप्रदायों और कुलों के अन्य सदस्य, साथ ही Battle Heavens Immortal Manor, Myriad Sage Academy, Nine Peak Immortal Court सभी बेहद भयानक हैं। भीड़ की निगाहें अन्य प्रतिभाओं की ओर मुड़ गईं। हथियार गढ़ने में उनकी प्रवीणता वास्तव में भयानक थी। दिव्य शस्त्र निर्माण प्रक्रिया के दौरान विभिन्न भव्य और शानदार दृश्य दिखाई दिए, लेकिन आदित्य के पास इन सभी की परवाह करने का समय नहीं था। इस समय वह आखिरी इमॉर्टेलिटी बेल पर पहुँचे और आत्मविसर्जन की स्थिति में डूबते हुए चुपचाप वहीं बैठ गए। उन्होंने अंतिम घंटी से निकलने वाले रूनिक शिलालेखों के साथ एक संबंध बनाना शुरू किया और भीतर छिपी हुई अद्वितीय कानून ऊर्जा पर विचार किया। असीम धाविकाएँ चारों ओर बहती थीं, लेकिन आदित्य की नज़र में यह एक इकाई नहीं, बल्कि एक संपूर्ण का हिस्सा था।
जैसे जैसे रनिक शिलालेख अभिसरण होने लगे, रूनिक लाइट चमकने लगी। रूनिक पाथवे की रेखाएँ फुदक रही थीं, जैसे ही लॉ एनर्जी सक्रिय हुई। आदित्य की धारणा नौ अमरता घंटियों में से अंतिम में डूब गई। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर अभी भी ड्रिफ्ट स्नो इनके शीर्ष पर बैठा था। आत्मपराध और पीड़ा की खाई में डूबते हुए उसकी आँखें निराशा से उसके सामने एक शहर पर टिकी थीं। चूँकि तुमने मुझे अपनी दृढ़ता की गहराई दिखाई है, मैं इस शहर को शुद्ध करने के लिए अपने मांस और रक्त का उपयोग करने के लिए तैयार हूँ, ताकि यहाँ हमेशा के लिए तुम्हारे साथ रह सकूँ। बर्फ़ के टुकड़ों को घूरते हुए ड्रिफ्ट स्नो शहर बड़बड़ाया। शुरुआत में मैं और भी ऊँचे शिखर का पीछा करते हुए दुनिया में घूमना चाहता था। लेकिन आपकी वजह से मैं यहाँ रहने के लिए तैयार हूँ, अपनी जान दे रहा हूँ। हज़ारों साल बाद क्या अभी भी ऐसे लोग होंगे जो मुझे याद करते हैं, ड्रिफ्ट स्नो मास्टर? बोलने के बाद ड्रिफ्ट स्नो मास्टर का शरीर अचानक विस्तारित हो गया, जो तीस हज़ार मीटर से अधिक ऊंचाई के साथ एक मौलिक विशाल में परिवर्तित हो गया। यहाँ तक कि उसने और इमोर्टल जेड ने जो शहर बनाया था, वह उसकी तुलना में बहुत बड़ा नहीं था। अमर जेड, क्योंकि यह जगह तुम्हारी कब्र है। मैं तुम्हारे साथ मिलूँगा और इस शहर को शुद्ध करने के लिए अपने मांस का उपयोग करूँगा, ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने उदासी से आह भरी। उसने अपनी हथेलियों को फैलाया, जिससे अनगिनत बर्फ़ के टुकड़े भीतर उतरे, एक अतुलनीय अकेलापन दूर हो गया। गर्जन ड्रिफ्ट स्नो मास्टर का शरीर एक बार फिर फैल गया, इतना लंबा कि ऐसा लगा कि वह स्वर्ग तक पहुँच सकता है। अमर जेड, आपको खुद को और मुझे दोनों को दंडित करने के लिए ऐसा क्यों करना चाहिए? ड्रिफ्ट स्नो मास्टर दहाड़ता रहा, उसका शरीर लगातार पहले से बड़ा और बड़ा होता जा रहा था। उनके द्वारा बहाया गया हर आँसू नदी के समान था। उसके आँसू आसमान में एकीकृत हो गए, बर्फ़ के टुकड़े में बदलने से पहले वाष्प में वाष्पित हो गए, हवा के साथ बहते और नाचते रहे। मैं अपने मांस और रक्त का उपयोग करूँगा और हमारी सृष्टि को परिष्कृत करने में आपके साथ रहूँगा। ड्रिफ्ट स्नो मास्टर के शरीर के हर हिस्से के चारों ओर भयानक रोशनी फैल गई। ऐसा लग रहा था जैसे इस समय वह स्वयं एक भयानक दिव्य हथियार था। दिव्य प्रकाश चमक उठा, इसकी चमक की कोई सीमा नहीं थी। उसने एक बार फिर विस्तार किया और कुछ समय बाद उसके शरीर में रक्त के बादलों और मांस के टुकड़ों में विस्फोट के रूप में एक तेज आवाज़ निकली, जो प्राचीन शहर के मूल के साथ एकीकृत आसमान से गिरती थी, जो जादुई रूनिक शिलालेखों से जुड़ी थी, जो चकाचौंध से चमकती थी। जाना ड्रिफ्ट स्नो मास्टर ने अपनी अंतिम इच्छा के साथ नौ विशाल प्राचीन घंटियों को बुलाया और उन्हें नौ अलग अलग स्थानों पर बैठाकर शहर में फेंक दिया। इन घंटियों की आवाज़ इस जगह की रक्षा करेगी। जब भी मैं तुम्हारे बारे में सोचूँगा, ये झंकार तुम्हारे लिए मेरी लालसा के वसीयतनामा के रूप में गूंजेंगी। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, ड्रिफ्ट स्नो मास्टर की आत्मा नौ विशाल घंटियों में समा गई। पूरा शहर तीव्रता से कांप रहा था। लेकिन जिन नौ स्थानों पर घंटियाँ खड़ी थीं, वहाँ से असीम प्रकाश निकल रहा था, इस पूरे स्थान को रोशन कर रहा था।